Hello everyone, yes this is Sovind sir. बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से चैनल में। सर ये एक चैनल कैसे खूबसूरत हो सकता है? तो जी हाँ, हो सकता है यार, ये पॉसिबिलिटी है। अगर आप जैसे खूबसूरत लोग यहां पर मिलेंगे ना तो भाई कोई भी चीज खूबसूरत हो सकती है। तो इसीलिए मैं हमेशा बोलता हूं कि एक खूबसूरत से चैनल में, क्योंकि मुझे बहुत सारे खूबसूरत प्यारे प्यारे बच्चे दिखाई देते हैं जो बहुत ज्यादा धमाकेदार होते हैं, ठीक है। तो भाई शुरू होने वाला है EKLAVYA BATCH 3.0 का एक और चैप्टर। सर आपने एक चैप्टर खत्म भी कर दिया, बाप रे, एग्जाम होने वाली मई जून में और एक चैप्टर क्लास ट्वेल्थ का उड़ गया। जी हाँ, तो भाई एक चैप्टर हमारा जो एक ही खत्म हो चुका है जिसका नाम है हेलोजन डेरिवेटिव, और आज एक नए चैप्टर की शुरुआत होने वाली है जिसका नाम है, जिसका नाम है, जल्दी बोलो सर, बोलो मत, ग्लास में लाके दे दो सीधा, हम समझ जाएंगे, हम समझ जाएंगे। क्या बोलती public? Alcohol, phenol and ethers. तो बहुत जबरदस्त होने वाला है, लेकिन उससे पहले सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि यार पहले लिंक को शेयर करो, एकदम बोलते ना दबा के शेयर करो, एकदम बोलते ना दुश्मनों तक पहुंचाना चाहिए लिंक कि भाई ये क्या है, ये बंदे का लेक्चर चल रहा है इस समय यहां पे, है कि नहीं? तो एकदम धड़ल्ले से शेयर कर दो, मजा आ जाएगा एकदम, क्योंकि आज जो है ना, आज जो है ना कहर मचने वाला है। अल्कोहल का सिनॉप्सिस जिस तरह से आपको यहां पे रखा जाएगा, आपको लगेगा यार पूरा रिवीजन हो गया, मुझे पूरा रिवीजन हो गया, धमाल हो गया। अच्छा हुआ मैंने EKLAVYA BATCH में टाइम पे आ गया, मेरा ऑर्गेनिक का टेंशन खत्म जड़ से, जो मैं कंफ्यूजन मोड में था अब तक, सब कुछ खत्म हो गया। आपको ऐसा फील आएगा, ठीक है। तो सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि यार फटाफट जुड़ जाइए यार, पूरे जोश के साथ में, जुनून के साथ में, हम आपके साथ हैं। और सर आज आप एमसीक्यू भी लेने वाले हो क्या? तो प्लानिंग तो मैंने फिलहाल ऐसे ही किया है कि अल्कोहल चैप्टर को मोस्ट ऑफ कंप्लीट करने के बाद कुछ एमसीक्यू भी डिस्कस करूंगा, जितने मेरे टॉपिक्स हुए रहेंगे। मैंने एक अंदाजा लगाया कि इतने इतना टॉपिक आज मैं कवर कर लूंगा, और उसके बेस पे मैंने कुछ एमसीक्यू, ज्यादा नहीं, थोड़े से एमसीक्यू लिए हैं, ताकि आपको एक मेंटली बोलते हैं ना रिफ्रेशमेंट मिल जाए। एक होता है ना कि यार रिफ्रेशमेंट मिलना चाहिए कि जब इंसान लगातार पढ़ता है तो फिर क्या करता है, थोड़ा बाहर घूम के आता है रिफ्रेशमेंट के लिए। वैसे जब लगातार सिनॉप्सिस होता है ना तो एमसीक्यू आपके लिए रिफ्रेशमेंट रहेगा। अरे सर बहुत हो गया यार, पूरा थियरी थियरी थियरी, पूरा रिएक्शन रिएक्शन रिएक्शन, पूरा सिनॉप्सिस सिनॉप्सिस सिनॉप्सिस, अरे सर कुछ रिफ्रेशमेंट तो खिलाओ। एमसीक्यू जो होता है बच्चे आपके लिए रिफ्रेशमेंट का काम करता है, और वो मैंने आपके लिए रखा हुआ है। यस, एकदम रेडी है? यस बोलो सर, यहां बोर्ड की तैयारी होगी क्या? अरे मेरी बच्ची, अगर मैं आपको बोलूं कि ये जो कंटेंट है वो सिनॉप्सिस है पूरा अल्कोहल फिनॉल ईथर का, तो आप ये बोल सकते हो कि सर मतलब दो से तीन लेक्चर में या दो लेक्चर में पूरा अल्कोहल फिनॉल ईथर खत्म। जी हाँ, पूरा खत्म। और पूरा का पूरा अगर अल्कोहल फिनॉल ईथर मैं पढ़ा के खत्म कर रहा हूं तो कहीं ना कहीं वही चीज तो बोर्ड में भी होती है।
है कि नहीं? यस और नो? तो पूरा रिवीजन आपका बड़ा बढ़िया होने वाला है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लेक्चर में। मतलब ये जो लेक्चर है ना भाई, एकदम अंगार अंगार लेक्चर है ये। सर लेक्चर किसके लिए हो रहा है ये? तो ये MHT CET 2023 में जो बच्चे एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए हो रहा है। सर इसके पैसे ले रहे होंगे आप जरूर? नहीं भाई नहीं, यहां पर आप आइए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, बिल्कुल फ्री है, बिल्कुल फ्री है। हम यहां पर आपसे कोई पैसा नहीं ले रहे हैं। ये फ्री बैच चल रही है, चलती रहेगी, फ्री बैच रुकने वाली नहीं है। लेकिन सर आपने तो कुछ पैसे वाला भी कोर्स निकाला हुआ है, उसके बारे में जरा बताइए, वो क्या सीन है, सब बताने वाला हूं, डिटेल में लेकर जाऊंगा आपको, हर एक चीज एकदम क्लेरिफाई करूंगा लेक्चर शुरू करने के पहले, ताकि किसी बच्चे के माइंड में कोई गलत फहमी ना रहे कि यार क्या है मतलब ये। तो पहले मैं बता दूं कि जो कोर्स निकला है वो क्या है। सर वो भी MHT CET का कोर्स है, क्या है वो एग्जैक्टली? तो हमने यहां पर आपके लिए लॉन्च किया हुआ है टॉपर्स बैच। जो टॉपर्स बैच है ये एक पेड बैच है। इसमें दो तरह की आपको स्कीम दिखेगी, एक दिखेगा प्रीमियम और एक दिखेगा प्रो। प्रीमियम MHT CET 2023 के बच्चों के लिए। कुछ बच्चे बोलेंगे कि सर हम तो EKLAVYA BATCH से पढ़ ही रहे हैं, तो मैं उन्हें मना नहीं कर रहा हूं। अगर आप पढ़ रहे हो, अगर आपको लग रहा है कि सर हम फाइनेंशियली रियल में वीक हैं, मैं फाइनेंशियली पे नहीं कर सकता हूं, तीन हजार अमाउंट, पांच हजार अमाउंट मेरे लिए बहुत बड़ी रकम होती है, तो भाई इसीलिए Sovind sir, Dinesh sir, Mukesh sir, ये लोग यूट्यूब पे EKLAVYA BATCH फ्री में लेते हैं, क्योंकि उन बच्चों के साथ में हम नाइंसाफी नहीं कर सकते जिनके साथ हमने वादा किया हुआ है कि हम EKLAVYA BATCH फ्री में देंगे, देंगे मतलब देंगे, तो उसमें आपको कॉम्प्रोमाइज नहीं मिलने वाला है। थोड़ी सी चीजें होती हैं जो हम यूट्यूब पर एक्सपांड नहीं कर पाते हैं, और उन्हीं चीजों के लिए कुछ बच्चों की ऐसी डिमांड होती है कि सर यूट्यूब पे तो हमको कुछ लिमिटेड चीजें मिलती हैं, लेकिन क्या आप इसे और एक्सपांड कर सकते हैं, थोड़ा बियॉन्ड द सर्कल जाके आप कुछ हमारे साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं। इसी वजह से उनकी डिमांड पे हम टॉपर बैच लेकर आए हैं। टॉपर प्रीमियम जो है CHEMISTRY का लगभग फुल होने वाला है। इसका जो एक्चुअल प्राइस है वो पांच हजार है, जो एक्चुअल प्राइस है इसका वो पांच हजार है, लेकिन इस समय ये 50% डिस्काउंट पे चल रहा है 2499। देखो जब भी कोई बैच स्टार्टिंग में लॉन्च होती है तो हमेशा अपने लोवेस्ट प्राइस पे लॉन्च होती है, लेकिन जैसे जैसे उस प्राइस का डिमांड बढ़ता जाता है, लोग जुड़ते जाते हैं, तो उस प्राइस का रेट भी क्या होता है, बढ़ जाता है, ठीक है। क्योंकि एक होता है ना कि भाई हमको इतने बच्चों की जरूरत थी कि हम इतने बच्चे सफिशिएंट तरीके से लेके चल सकते थे, तो हम उतने बच्चे जो है कि सबसे पहले जो कि ले लेते हैं, ताकि जो हमारा कोर क्राउड रहे वो हमारा डिस्टर्ब ना हो। आ रहा समझ में? तो इसीलिए ऐसा ना हो जाए कि सर बैच चालू होने के बाद मैं ले रहा हूं, फिर आप बोलेंगे सर हमको तो प्राइस पहले तो कुछ अलग बताया गया था, अब कुछ अलग दिख रहा है, क्योंकि बैच चालू होने के बाद ऐसा हो सकता है कि उसमें 100, 200, 300 रुपये का इंक्रीमेंट हो जाए। तो इसीलिए ये जो प्राइस है इस समय प्रीमियम का, ये एकदम मिनिमम प्राइस है, इससे लोवेस्ट तो नहीं होने वाला है, इससे ज़्यादा ही आपको आगे आने वाले दिनों में शायद मिल सकता है। ये प्रीमियम है। अब क्वेश्चन कि सर प्रो बैच में क्या है, फिर प्रो बैच में क्या प्राइस है? तो प्रो बैच की अगर मैं बात करूंगा, जो प्रो बैच है उसके लिए हमने रखा हुआ है, एक्चुअल प्राइस अगर देखने जाएंगे तो वो तीन हजार है, लेकिन अगेन डिस्काउंटेड रेट इस समय चल रहा है मात्र वन फोर डबल नाइन में, पंद्रह सौ रुपए में। सर पंद्रह सौ में आप पूरी CHEMISTRY पढ़ाएंगे? क्या बोल रहे हो सर आप, कुछ भी कुछ भी फेंक रहे हो आप। पंद्रह सौ लोगे और पूरी CHEMISTRY पढ़ा दोगे, पूरा इलेवन ट्वेल्थ सीटी वीटी सब खत्म कर दोगे। हाँ मेरे भाई हाँ, मात्र पंद्रह सौ रुपए में आपको पूरी CHEMISTRY मिलने वाली है सिस्टमैटिक तरीके से। शौर्य बैच के बच्चे यहाँ पे बहुत सारे होंगे, उनको पता होगा किस लेवल की स्टडी वहां पे चल रही है, कैसे घिसा पट्टी हम करवाते हैं वहां पर, छोड़ते नहीं है, दो दो घंटे, डेढ़ डेढ़ घंटे, सवा सवा घंटे। बच्चे सामने से बोलते हैं बस करो भाई बस करो, हमारी जान निकल रही है, उस तरह की मरहम पट्टी हम करके देते हैं वहां पर, ठीक है, एकदम हाई लेवल का। तो वैसा ही यहां पर भी होने वाला है जबरदस्त तरीके से। थोड़ा सा मैं फीचर बता दूं जो बच्चे बिल्कुल अनजान हैं कि सर अगर EKLAVYA चली रही है तो फिर आप टॉपर्स क्यों लाए। EKLAVYA BATCH में सिर्फ मैं सिनॉप्सिस देकर एमसीक्यू डिस्कस करूंगा, पहला चीज। इसके बाद मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा, चाहकर भी मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा। मतलब कि EKLAVYA BATCH में पहला जो कंडीशन है कि आप सिर्फ रिस्ट्रिक्ट हो जाते हो अपने लेक्चर तक, जबकि टॉपर बैच में आप लेक्चर लेते हो, आप लेक्चर लेते हो, साथ में एमसीक्यू डिस्कस कर रहे हो, साथ में उसके अलावा आप बच्चे डीपीपी दे सकते हो जिसका डिस्कशन हो सकता है, साथ में आप मॉक टेस्ट आपको फ्री मिलती है इसी के अंदर, एक दो मॉक टेस्ट नहीं, हर चैप्टर का मॉक टेस्ट, साथ में सेक्शन वाइज मॉक टेस्ट, मतलब ऑर्गेनिक अलग, इनऑर्गेनिक अलग, फिजिकल अलग, अप्लाइड अलग, फिर उसके बाद फुल लेंथ मॉक टेस्ट। बाप रे बाप, फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी, जी हाँ फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी, मतलब ये सारी चीजें। और एक ही full full length mock test रहेगी क्या? नहीं, चार से पांच, पांच से सात, इस तरह से मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे, जबरदस्त तरीके वाले, जबरदस्त कंटेंट वाले, इतने सारे मॉक टेस्ट आप देंगे। ये सारी की सारी चीजें ना ऐप में सिस्टमेटिक तरीके से होती है। चलो इसको भी अगर हम थोड़ा सा अवॉइड कर देंगे, सर अगर हम EKLAVYA BATCH लेते हैं और मॉक टेस्ट हम आपका बाद में ले लेंगे, आप मॉक टेस्ट का सीरीज निकालिए, हम उसको परचेस कर लेंगे, वहां तक भी चलेगा। तो टॉपर बैच की क्या जरूरत है। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आएगी यहां पर, वो आने वाला है सोशल मीडिया से डिस्ट्रैक्शन, जो तो most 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 important reason है ऐप पर कोर्सेज लॉन्च करने का, वो यही है। 95% बच्चे ऐसे होते हैं जो यूट्यूब से पढ़ते हैं एक घंटा, लेकिन और एक घंटा टाइम पास करते हैं। ये सच्चाई बता रहा हूं मैं, एकदम ट्रूथ बता रहा हूं। आप अपने आप को देख लेना, अगर आपका बैक टू बैक लेक्चर ना हो तो शायद आप भी वैसी कैटेगरी में आ जाएंगे। अगर एक लेक्चर CHEMISTRY का देखा और आगे दो लेक्चर फ्री आपको मिल गए ना, तो आप दो घंटा टाइम पास करेंगे यूट्यूब पे, क्योंकि शॉर्ट्स का जमाना है भाई, बस स्क्रॉल करते जाओ, अलग अलग चीजें मिलते चली जाएंगी। और मोटिवेशन तो इतना ज्यादा मिल जाता है कभी कभी कि भाई एक मोटिवेशन मिल गया कि how to motivate yourself, अब उसी मोटिवेशन के लिए और मोटिवेशन चाहिए आपको, तो ये मोटिवेशन की लाइन लग जाती है आपको।
और यूट्यूब भी समझ आता है कि बंदे को मोटिवेशन में इंटरेस्ट है, भेजो इसको संदीप महसूरी सर का मोटिवेशन, ठीक है, विकास सर का मोटिवेशन, ऐसे अलग अलग बड़े बड़े जो नामी गिनामी लोग हैं ना, उनके मोटिवेशन आना शुरू हो जाते हैं आपके आपके शॉर्ट्स में। और भाई आपका टाइम कब एक घंटा डेढ़ घंटा चला गया आपको पता ही नहीं चला। पढ़ाई के लिए तो मोटिवेट नहीं हुए, मोटिवेशन देखने के लिए मोटिवेट जरूर हो गए। <laughs> समझ रहे हैं? ये सच्चाई बोल रहा हूं मैं, ये हंड्रेड एंड वन परसेंट होता है। मेरे साथ भी होता है कभी कभी ऐसे, जब मैं बैठता हूं अपना एक्चुअल यूट्यूब पे कुछ काम करने के लिए कि यार चलो ठीक है कुछ चीज़ें रिकॉर्ड करो, लेकिन पता नहीं यार दस पंद्रह मिनट कब उड़ जाते हैं। अलार्म लगा के रखता हूं कि भाई दस मिनट में ये जरा देखो क्या होने वाला है। ये सच्चाई है, ये सच्चाई है। और उन्हीं चीज़ों से छुटकारा पाने के लिए हम ऐप पर आते हैं जहां पर नो एडवर्टाइजमेंट, कोई स्क्रोलमेंट नहीं होने वाला है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं होने वाला है। आप एकदम अपने ऐप पर फोकस रहते हैं। लेक्चर देखने के बाद, आप वहाँ के नोट्स प्रीफर करने के बाद, आप कंटेंट को करने के बाद, सब कुछ करने के बाद आप अल्टीमेटली क्या होता है, बाहर आ जाते हैं और उसके बाद अपना जो है कि लेक्चर खत्म है, आप प्रैक्टिस करते हो। इसी वजह से टॉपर्स बैच की जरूरत महसूस हुई कि कुछ ऐसा बैच भी लाया जाए जो एक्चुअल में उन बच्चों के लिए सफिशिएंट रहे जो डिस्ट्रैक्ट बहुत जल्दी होते हैं। तो कम से कम वो बच्चे अपने डिस्ट्रैक्शन को क्या करेंगे, ऐप पर कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप सेल्फ मोटिवेटेड हो, सर मैं बहुत बढ़िया सेल्फ मोटिवेटर हूं, मतलब मुझे ना किसी की जरूरत नहीं पड़ती है, मैं अपने आप से अपने आप को कंट्रोल कर लेता हूं, तो भाई आपके लिए एकलव्य है, एकलव्य है, नो डाउट। आपको एमसीक्यू सॉल्व करना है तो आप हमारे साथ जो प्रैक्टिस सीरीज होगी, जिस जो मॉक टेस्ट होगी उसमें जुड़ सकते हो, या आपको लग रहा है कि टॉपर्स लेना तो आप ले सकते हो, प्रो बैच ले सकते हो, प्रीमियम की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये पूरा मैंने स्टोरी आपको समझाया कि इसका रीजन क्या है, ठीक है। थोड़ा सा टाइम जरूर मैंने ज्यादा लिया, बट एक होता है ना कि भाई पता तो होना चाहिए सब क्या है और आज क्या शुरू होने वाला है। आज शुरू होने वाला EKLAVYA BATCH में चैप्टर की अगर मैं बात करूं तो चैप्टर नंबर 11 है ये, जिसका नाम है alcohols, phenols and ethers, and ethers. ध्यान देना बच्चे, ध्यान देना, एकदम आराम से चलना भाई, कोई दिक्कत नहीं है, बस एक एक चीज को समझते चलो। अल्कोहल, फिनॉल, ईथर्स। अब क्वेश्चन ये आ रहा है कि सर अल्कोहल, फिनॉल, ईथर में हम कैसे आगे बढ़ेंगे। तो पहले मैं सारा का सारा जो इंट्रोडक्शन है ना तीनों चैप्टर का या तीनों सब चैप्टर का मैं समझाने वाला हूं। अल्कोहल का इंट्रोडक्शन लेंगे, फिनॉल का इंट्रोडक्शन लेंगे और ईथर का इंट्रोडक्शन लेंगे। लेकिन जो उसका जो प्रिपरेशन और केमिकल रिएक्शन वो हम इंडिविजुअल लेने वाले हैं, क्योंकि तीनों के अलग अलग प्रिपरेशन और तीनों के अलग अलग केमिकल रिएक्शन है। तो सबसे पहले बात होने वाली है अल्कोहल की। अगर मैं बोलूं कि अल्कोहल क्या होता है, यहां पे आपको थियरी आंसर तो लिखना नहीं है, तो आपको बस ये पता होना चाहिए कि यार अगर मेरे पास आर एच है, आर एच का मतलब समझने का अल्केन बोलो या हाइड्रोकार्बन बोलो। ध्यान से देखना बच्चे, अगर मेरे पास हाइड्रोकार्बन है और मैं इस हाइड्रोकार्बन को यहां से क्या करूं, tata bye bye, tata bye bye, H हटा दूं, तो उसकी जगह पे अगर मैं क्या लेकर आ जाऊं, हाइड्रोक्सिल ग्रुप, तो ये बंदा क्या बन जाएगा, अल्कोहल बन जाएगा। तो क्या मैं ऐसे बोल सकता हूं कि अल्कोहल जो है वो डेरिवेटिव ऑफ हाइड्रोकार्बन है, जहां पे H को हटाने के बाद अगर आप OH रख देते हो तो आंसर बन जाता है अल्कोहल। ये समझ में आया। अब आता है classification of alcohol. Classification of alcohol, sir classification में क्या है, यहां पे हम पूरा आंसर नहीं लिखा के देने वाले हैं कि भाई क्लासिफिकेशन में कैसे बोर्ड में लिखना है, ये आप पढ़ चुके हो, आपको सिर्फ याद दिलाना है कि क्या क्या होता था। तो क्लासिफिकेशन में अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो जो अल्कोहल होता है वो जनरली दो पार्ट में मेजरली क्लासीफाई मैं कर रहा हूं। एक है मेरे पास मोनोहाइड्रिक और दूसरा हो रहा है मेरे पास पॉलीहाइड्रिक। मोनोहाइड्रिक और पॉलीहाइड्रिक। सर मोनोहाइड्रिक का मतलब क्या हुआ? मोनोहाइड्रिक का मतलब हुआ जनरली कंटेन्स ओनली वन OH। ध्यान देना यहां पे, कंटेन्स ओनली वन OH, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कि इसके अंदर केवल एक ही OH रहेगा। जबकि अगर मैं पॉलीहाइड्रिक की बात करूं तो contains more than one, contains more than one OH। क्या बोलेंगे? Contains more than one OH। क्या बोलेंगे? Contains more than one OH। अच्छा, तो इसमें नशा ज्यादा होगा मतलब, यस, नशे से चढ़ गई ओ, दिल नशे से चढ़ गई, मतलब बंदे ने पॉली लिया होगा इसका मतलब, नहीं इतना ज्यादा नशा तभी हो रहा है। चलो अब ये पॉली भी ना अगर आप ऑब्जर्व करेंगे, हालांकि इतना डिटेलिंग नहीं करना लेकिन फिर भी पता होना चाहिए कि ये पॉली भी कहीं ना कहीं डायहाइड्रिक, डायहाइड्रिक, फिर ट्राईहाइड्रिक, फिर ये ट्राईहाइड्रिक, ठीक है, फिर इस तरह से आ जाएगा आपके लिए टेट्राहाइड्रिक। हालांकि आपको यहां पे कोई इतनी ज्यादा जरूरत नहीं है बोलने की। अब डायहाइड्रिक का मतलब क्या हो गया कि कंटेन्स टू OH, बस मेन मेन पॉइंट्स याद रखो, it contains two OH, di है ना स्पेसिफाई कर दो, कंटेन्स थ्री OH, तो इसके फंक्शन ग्रुप में तीन OH रहेंगे, कंटेन्स फोर OH, मतलब ये इस तरह से फोर OH रहेगा। हालांकि अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो कहीं कहीं पे बहुत जगह पे ऐसा भी होता है कि थ्री और मोर देन थ्री को हम पॉली बोलने लगते हैं, ठीक है, आपकी चॉइस, आप कैसे भी लेके चलो, कोई दिक्कत नहीं है। यस बोलो, कोई डाउट है कहीं पर भी, किसी को भी, कहीं पर भी? यस आर एम से वापस बनाऊं क्या? नहीं बच्चे सुमित, नोट्स यहां पे नहीं बनाना है, पहली बात नोट्स आपको ऐसे लिखना नहीं है। हाँ ये है कि जो मैं दूंगा उसको आप कहीं ना कहीं सेव करके रख सकते हैं रेफरेंस के लिए, या ऐसे भी मैं ये ऐप में डाल देता हूं तो आप सिनॉप्सिस पे देखो क्या होता है ना, सिनॉप्सिस बस गो थ्रू करने के लिए होता है, तो गो थ्रू आप आपके नॉर्मल जो नोट्स होते हैं, जो आपके ट्वेल्थ के नोट्स है उससे भी कर सकते हो, और टेक्स्ट बुक की रीडिंग कर लो, आपका एंट्रेंस का सिनॉप्सिस क्लियर है। आपके एंट्रेंस का सिनॉप्सिस क्या है बच्चे, क्लियर है। अगर डाउट आता है तो एमसीक्यू में आता है, ठीक है, ये क्लियर है। अब हम क्या करेंगे, मोनोहाइड्रिक को जरा और स्पेसिफाई करते हैं। ये मोनोहाइड्रिक ना बहुत दिमाग खराब कर रहा है हमारा, तो एक काम करेंगे भाई, मोनोहाइड्रिक का जरा हम और स्पेसिफाई कर लेते हैं।
कि मोनोहाइड्रिक के बारे में जरा और पढ़ते हैं। तो अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो मोनोहाइड्रिक वापस से डिवाइड होता है अलग अलग पार्ट में, जिसमें से पहला इंफॉर्मेशन होता है कि भाई एक ऐसा अल्कोहल जिसके पास C S P three dash O H bond हो, मतलब कि अल्कोहल जिसके पास C S P three dash O H bond हो। सर ये क्या बोलना चाह रहा है? तो ये बोलना चाह रहा है कि इसके अंदर प्राइमरी अल्कोहल आता है, ध्यान से देखते चलना, इसके अंदर प्राइमरी अल्कोहल आएगा, इसी के अंदर सेकेंडरी अल्कोहल आता है और इसी के अंदर टर्शरी अल्कोहल भी आता है। लेकिन सर ये दिखता कैसा है? बहुत सिंपल है। अगर मैं प्राइमरी अल्कोहल की बात करूं तो primary alcohol will be something like that कि भाई R C H two O H. अब अगर प्राइमरी अल्कोहल है तो ऑब्वियस सी बात है वो एस पी थ्री वाला भी नेचर दिखा रहा है, तो क्या मैं ऐसे बोल सकता हूं कि एस पी थ्री वाला नेचर क्या हो गया कि जो ओ एच है ना वो उस कार्बन से अटैच है जिसका नेचर यहां पर ऐसा है कि वो सिंगल बॉन्ड से अटैचमेंट रहेगा। फिर से सुनो बच्चे, फिर से सुनो, फिर से सुनो, बहुत ध्यान से सुनना। क्या बोला मैंने? OH जो है उस कार्बन से बॉन्ड बनेगा जिसके आजू बाजू सिर्फ और सिर्फ क्या रहेंगे, सिंगल बॉन्ड। तो इस भाई साहब को हम बोलेंगे ये sp3 दिखा रहा है। ये क्या दिखा रहा है? sp3 दिखा रहा है। बोलो ये बात समझ में आई? बोलो ये बात समझ में आई? कोई दिक्कत कहीं पर भी किसी को भी? यस, टॉपर्स बैच का टाइम टेबल बच्चे एक दो दिन में रिलीज होने वाला है, कल परसों तक रिलीज होगा, ठीक है। टॉपर्स बैच का टाइम टेबल एक दो दिन में रिलीज हो जाएगा। कोई दिक्कत, कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? चलिए अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे, क्या करें क्या ना करें, ये कैसी मुश्किल है। बस यहां पे देखो जरा, तो ये हमारा हो गया sp3 वाला। हमको आंसर नहीं लिखना है बच्चे, हमको एग्जाम में नहीं आएगा कि sp3 वाले का आंसर लिख के दिखाओ, हमको एग्जाम में आएगा पहचानो। सेकेंडरी अल्कोहल कैसा दिखेगा, ये इस तरह से दिखेगा सेकेंडरी वाला बंदा। बोलो समझ में आया? टर्शरी कैसा दिखेगा? टर्शरी हमको कुछ ऐसा दिखेगा, R C R R O H. बोलो ये बात समझ में आई? क्या ये बात एकदम बढ़िया से समझ में आ गई? तो मोनोहाइड्रिक के अंदर पहला क्लासिफिकेशन क्लियर है। सर दूसरा क्लासिफिकेशन क्या होने वाला है? दूसरा होने वाला है जिसको हम बोलते हैं allylic, allylic alcohol. Allylic alcohol मैं बोलूंगा वही पूरा सेम हेलोजन डेरिवेटिव कॉपी कर दो। अलाइलिक के अंदर क्या पैटर्न समझना है कि भाई पहले तो होना चाहिए डबल बॉन्ड, फिर होना चाहिए सी एच, फिर होना चाहिए सी एच टू ओ एच। अगर आप इसको भी ऑब्जर्व करेंगे तो आपको लगेगा कि सर ये वाला बंदा भी कुछ वैसा ही है। ओ एच जिस कार्बन के ऊपर अटैच है उसके भी आजू बाजू कौन कौन से बॉन्ड हैं, सिंगल सिंगल बॉन्ड है, सिंगल सिंगल बॉन्ड है, सिंगल सिंगल बॉन्ड है। बोलो मजा आया? और इसके अंदर भी वही सेम चीज रिपीट होने वाली है, प्राइमरी अल्कोहल, ओ मेरे भाई सेकेंडरी अल्कोहल, अरे टर्शरी अल्कोहल। क्या ये बात क्लियर है? अरे क्या ये बात क्लियर है? हाँ जी हाँ जी हाँ जी, क्या ये बात क्लियर है? बोलो मजा आया? इसका एग्जाम्पल हो गया प्राइमरी के लिए। सर सेकेंडरी का भी एग्जाम्पल दे दो, यही सेम एग्जाम्पल ले लो। अगर आपको बोला गया कि यहां से एक एच कम कर दो और उस एच की जगह पे क्या ले लो, अरे सी एच थ्री ले लो। ओ मेरे प्यारे उठो मुंह धो लो, आरंभ खत्म, EKLAVYA शुरू। चलो ये क्या है, C H two double bond C H, और इस H को हटा के ऊपर नीचे भी ले लो सी एच थ्री। जानी ये अल्कोहल मुझे दे दो, ये अल्कोहल मुझे दे दो। टर्शरी अल्कोहल आपका बन चुका है इस समय एलाइलिक के अंदर। बोलो मजा आया, बोलो मजा आया। एकदम बढ़िया नोट्स मिलेंगे यार आपको सिनॉप्सिस के लिए, मतलब आपको ना ज्यादा घिसना नहीं पड़ेगा। आप ऐप खोलो, ALL ABOUT CHEMISTRY APP, वहां पर देखा EKLAVYA का टाइटल लिखा हुआ EKLAVYA 3.0, क्लिक किया, नोट्स दिख रहे हैं आपको। हेलोजन के 4 लेक्चर के नोट्स वहां पे मिल जाएंगे। और ये हमारा आपका आ गया एक तरह से पांचवा लेक्चर बोल सकते हो, ठीक है, ये पांचवा लेक्चर है। तो ये बाय डिफॉल्ट आपका पांचवा लेक्चर है, लेकिन अल्कोहल है तो इसलिए मैंने इसको पहला वापस से लिखा ताकि आपको पता चले कि अल्कोहल में कितने लेक्चर लग रहे हैं, ठीक है। जनरली 3 से 4 लेक्चर में एक एक चैप्टर खत्म हो जाएगा, 3 से 4 लेक्चर में एक चैप्टर बाय डिफॉल्ट खत्म होने वाला है। बोलो मजा आया, बोलो मजा आया। ऐसा लग रहा है सर अंगारे उड़ रहे हैं, एकदम एकदम धमाल हो रहा है, मतलब मजा आ गया देख के, एकदम बवाल हो रहा है कि नहीं हो रहा है। चलो थोड़ी हम जरा जगह बचाते हैं। अब हम लेने वाले हैं एलाइलिक के बाद जो अगला टाइटल आएगा हमारे लिए आ जाएगा बेंजाइलिक। क्या आ जाएगा बच्चे? Benzylic alcohol. सर ये बेंजाइलिक अल्कोहल क्या होता है यार? अगर मैं बेंजाइलिक की बात करूं तो कंफ्यूज होना है क्या? नहीं सर। क्यों? क्योंकि बेंजाइलिक का मतलब है कि आपको प्रॉपर यहां पर एक ही बंदे के बारे में सोचना है, और वो बंदा है कि बेंजीन रिंग है, उसके ऊपर एक कार्बन अटैच है और उसके ऊपर हेलोजन उसके ऊपर OH अटैच है। मतलब सर आप कुछ ऐसा बोलना चाह रहे हो? बिल्कुल सही। मतलब ये जो OH है वो अटैच होगा इस भाई साहब के पास, और ये भाई साहब का नेचर sp3 वाला होता है। काम तमाम। सर ये भी प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी दिखाएगा? जी हाँ। तो इनके भी टाइप्स की अगर मैं बात करूं तो हम बोलेंगे प्राइमरी होता है, प्राइमरी भी होता है, सेकेंडरी भी होता है, टर्शरी भी होता है। एग्जाम्पल्स में बस इस H को रिप्लेस करते जाओ, आपको आंसर मिलता जाएगा। इसके बाद आ जाता है आपके लिए लास्ट वाला, बोलेंगे विनाइलिक अल्कोहल। विनाइलिक अल्कोहल ये लास्ट रहेगा आपके लिए, विनाइलिक अल्कोहल। विनाइलिक अल्कोहल का मतलब होता है भाई कि अगर आपके पास डबल बॉन्ड है कार्बन और उसी के ऊपर OH आ गया, मतलब सर आप तो कुछ ऐसा लग रहा है कि ये OH उस बंदे से बॉन्ड बना रहा है जिसका नेचर sp2 वाला होगा। एकदम करेक्ट, एकदम करेक्ट भाई, एकदम सही बात है, एकदम सही बात है। यस, आप आरंभ में एक्स्ट्रा लेक्चर लेना चाहते हैं? हाँ बच्चे लूंगा मैं, टेंशन मत लो। जो फ्राइडे का लेक्चर होगा ना मेरा, उसके पहले मैं या तो कल लूंगा या तो फ्राइडे के दिन दो लेक्चर लूंगा। पहले आपका आरंभ का एक लेक्चर लूंगा, उसके बाद जो है कि टेंशन मत ले बच्ची, तुमसे ज्यादा हमको टेंशन होती है, आपसे ज्यादा ना मुझे टेंशन होती है कि यार वो लेक्चर मिस हुआ है, उस लेक्चर को लेना है, ठीक है। तो आप टेंशन छोड़ दो। थर्मोडायनामिक्स खत्म करूंगा मतलब खत्म करूंगा।
इसमें प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी होता है क्या? नहीं होता है। क्यों क्यों क्यों? क्योंकि ये ऑलरेडी जो है सी एच नेचर दिखा रहा है, डबल बॉन्ड है जो कि एसपी नेचर दिखा रहा है, एसपी टू दिखा रहा है, तो इसलिए इसके अंदर प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी नहीं होता है। बोलो अल्कोहल का हर एक चीज एकदम क्लियर हुआ? बोलो अल्कोहल का हर एक चीज एकदम क्लियर हुआ? यस विशाल पूछा सर प्रो बैच का ऑफर कब तक है? तो मैं आपको बोलूंगा बच्चे 4 दिसंबर तक आप परचेस कर लो, ताकि आपका कोई कंटेंट भी ना छूटे, ऐसा ना हो कि यार आप बाद में परचेस करो, ठीक है, और उसके बाद जो है कि उसके बाद जो है कि फिर आपको ऐसा एहसास हो कि शिट यार मुझे अगर यही प्राइस देना था तो मैं पहले दे दिया होता, मेरे 2 चैप्टर छूट गए या बेसिक छूट गया, ठीक है। उससे अच्छा ये है कि आप जो है 4 दिसंबर तक या 5 दिसंबर के मॉर्निंग तक आप ले लीजिए, ठीक है। टॉपर्स प्रो बैच ले लो, टॉपर्स प्रीमियम ले लो, आपके लिए प्रीमियम तो मेरे ख्याल से पता नहीं अवेलेबल होगा कि नहीं, बट प्रो जाके ले लेना आप, ठीक है। चलेगा, कोई दिक्कत है? आप क्या करने वाले हैं? अरे अब फिनॉल के बारे में पढ़ेंगे, अब फिनॉल के बारे में पढ़ेंगे। चलो यहाँ जरा देख लो, फिनॉल के बारे में देखेंगे। अल्कोहल का क्लासिफिकेशन खत्म, फिनॉल का शुरू। अरे फिनॉल में कोई क्लासिफिकेशन नहीं रे बच्चे, तू डर मत। अरे डरता क्यों है, डरता क्यों है यार, डरता क्यों है? यहां देखो जरा, फिनॉल की बात करेंगे तो फिनॉल क्या बोल रहा है कि अगर मेरे पास कोई एरोमेटिक कंपाउंड है, मतलब कि सर आप कुछ ऐसा बोल रहे हो, जी हाँ, इसको हम एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं बोलो जरा, तो इसको हम बोलते हैं एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन। क्या बोलते हैं? एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन। क्या ये बात समझ में आई? अच्छा, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन में अगर मैंने इस H को निकाल दिया और यहां पर लेकर आ गया मैं डायरेक्ट OH, तो ये भाई साहब को हम क्या बोलेंगे? ये भाई साहब को हम बोलेंगे कि यार तुम तो फिनॉल बन गए हो, यार तुम तो एकदम फिनॉल लग रहे हो, क्या लग रहे हो तुम, अरे कसम से तुम फिनॉल लग रहे हो एकदम, है कि नहीं? यस, सही बात है, तुम फिनॉल लग रहे हो, मतलब एकदम फिनॉल बन चुका है बंदा, तो ये फिनॉल है। अब फिनॉल के लिए कोई स्पेसिफिक क्लासिफिकेशन होती है क्या? नहीं। हालांकि हम जैसे बोलते हैं बाय डाई ट्राई टेट्रा, इस तरह से हम बोलते जरूर हैं, लेकिन ऐसा कोई खास क्लासिफिकेशन जैसी चीज नहीं पाई जाती है, बराबर है। तो अगर आपको लग रहा है कि नहीं सर अगर हमको बोलना हुआ तो क्या बोलेंगे, जैसे कि आपने बोला मोनोहाइड्रिक फिनॉल, अगर मोनोहाइड्रिक फिनॉल का मतलब क्या होता है? मोनोहाइड्रिक फिनॉल का मतलब क्या होता है? अरे सर जिसके बेंजीन के ऊपर एक ही ओ होगा, ये देखो जरा, ये देखो जरा, ये दिखाई दिया। आप बोलेंगे सर डाईहाइड्रिक फिनॉल का मतलब क्या हो गया फिर? तो डाईहाइड्रिक का मतलब जहां पे बेंजीन रिंग के ऊपर दो दो OH, इसको आप बोलते हो कैटेचॉल। कुछ याद आया? कुछ याद आया? ये इस तरह से। ट्राई का मतलब कुछ इस तरह से हो जाएगा। तो ट्राईहाइड्रिक तक जनरली हम ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है, ट्राईहाइड्रिक तक हम कुछ इस तरह से ऑब्जर्व करते हैं। चलेगा, कोई दिक्कत है? यहाँ पे आ गया OH, यहाँ पे आ गया OH और यहाँ पर भी आ गया OH। तो इस तरह से हमारी चीज़ें क्या होती हैं बच्चे, सेट होती हैं। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? फिनॉल में कुछ इतना खास है क्या? नहीं है, एकदम बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। बोलो कोई दिक्कत है किसी को कहीं पर भी? यस बोलो।
कोई कंफ्यूजन किसी को भी कहीं पर भी? ओ मेरे भाई, ओ मेरे भाई, दिनेश सर की तरह CHEMISTRY का भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज लाओ। अरे मेरे भाई मैं इंतजार ही कर रहा हूं उसी का, तुम टेंशन मत लो, हम उसी के ऊपर काम कर रहे हैं इस समय। मैं, हमारी और दिनेश सर की मीटिंग हुई थी जिसमें हम यही बात कहते कि भाई इंपॉर्टेंट कंटेंट आने वाला है, तो हमारी जो कंटेंट है बहुत जल्दी मैं अनाउंसमेंट करने वाला हूं एक दो दिन के अंदर कि हमारा जो है बढ़िया से एकदम बढ़िया से जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज आएगी जिसमें सॉल्यूशन के साथ रहेगा। मतलब एक या दो क्वेश्चन मैं डिस्कस करूंगा हर एक लेक्चर में, और जिसके अंदर इंपॉर्टेंट चैप्टर लूंगा मैं पहले में, जैसे कि मैंने फॉर एग्जांपल थर्मोडायनामिक्स लिया तो उसके अंदर दो से तीन इंपॉर्टेंट कंटेंट ले लूंगा मैं कि भाई ये दो से तीन इंपॉर्टेंट कंटेंट है जिसको मुझे क्या करना है, बताना है सामने वाले को, देख भाई तू ये देख ऐसा ऐसा करना है अपने को, आना समझ में? तो उसका टेंशन लेना नहीं आपको, एकदम टेंशन फ्री हो जाओ, टेंशन फ्री हो जाओ एकदम, वो मेरा काम है, आप एकदम बेफिक्र रहो, ठीक है, चलेगा। चलो तो ये हमारा फिनॉल भी क्या हो गया भाई, टाटा बाय बाय हो गया। नॉर्मल सबका साथ में करेंगे, टेंशन मत लेना। अब क्या आने वाला है सर, अब आएगा ईथर। अरे सर ये ईथर क्या होता है सर? अरे ये ईथर क्या है भाई, ईथर किस चिड़िया का नाम है? ईथर में क्या बोला जा रहा है, ईथर के डेफिनेशन में जरा ध्यान देना, यहाँ पे एमसीक्यू में बड़ा कंफ्यूज करते हैं। अगर मैं बोलूं कि आर एच है मेरे पास, या फिर आर ओ एच है, या फिर एच ओ एच एच पानी है, ये तीन बंदे मेरे पास अवेलेबल हैं। अब ऐसा हो सकता है कि यहां से एच गायब, यहां से मिल गया आर ओ एच, या फिर ऐसा हो सकता है कि यहां से एच गायब, यहां पे सिर्फ आर आ गया। मैं अंडरलाइन करते चलता हूं कौन कौन से लोग रिप्लेस होंगे। या फिर ऐसा हो सकता है कि यहां से दोनों एच गायब और यहां पर आर ओ आर आ गया। ओ माय गॉड सर, तीनों केसेस में ईथर बन रहा है, सॉरी माय फॉल्ट, यहां पे मुझे लगाना था आर ओ आर लगाना था, चलेगा अब सही है, कोई दिक्कत बच्चे? तो सर आप बोलना क्या चाह रहे हो, मतलब अरे कहना क्या चाह रहे हो वो तो बताओ, बोलना क्या चाह रहे हो वो तो बताओ। यस, अरे बोलना क्या चाह रहे हो? यस, ब्रह्मास्त्र ई बुक बोला ना बच्चे, इलेक्ट्रॉनिक बुक, ई मतलब इलेक्ट्रॉनिक, सॉफ्ट कॉपी मिलेगी, हार्ड कॉपी नहीं मिलेगी भाई। आप ये मत सोचो सर मेल करने वाले हमको, सर मेल करने वाले हैं, ठीक है, ऐसा मत सोचना, ठीक है। चलो तो अब आपको बोलना है यहाँ पे ईथर का डेफिनेशन अगर एमसीक्यू में कहीं पे दिखाई दिया कि it is the derivative of, ध्यान देना यहाँ पे, ethers are the derivative of hydrocarbon in which R is replaced by alkoxy group, full marks, tick mark करो, राइट आंसर है, टिक मार्क कर बच्चे, राइट आंसर मेरे भाई, मैं बोल रहा हूं ना राइट आंसर है। ईथर जो है हाइड्रोक्सिल डेरिवेटिव ऑफ किसका, sorry, ethers are the derivative of hydrocarbon in which H is replaced by alkoxy group. दूसरे में ईथर जो है अल्कोहल का क्या है बच्चे, एक तरह से डेरिवेटिव है जहां पे H replace by alkyl group, और ईथर पानी का भी डेरिवेटिव है जहां पे H replace by, both H is replaced by same और डिफरेंट अल्काइल और अराइल ग्रुप। बोलो समझ में आया?
बोलो समझ में आया? यस यस सर, सेकंड में रॉन्ग है, एडजेसेंट में OH कैसे लगा? एडजेसेंट में OH कैसे लगा? ये भगवान उठा ले मुझे। अरे ये अल्कोहल है पगले, इधर जरा देख, ये अल्कोहल है, कहीं पी तो नहीं लिया तूने? कहीं पी तो नहीं लिया? हाँ ये अल्कोहल है, एडजेसेंट में OH बोल रहा है बच्चा, ये अल्कोहल है, मैंने इसको हटाया और इसकी जगह पे अल्काइल लेकर आया। ये डेफिनेशन बता रहा हूं कि किस तरह से आप इसको बना सकते हैं। बोलो समझ में आया अभी? अब समझ में आया? यस सर, आप पीडीएफ डालते ही नहीं, जीवन निगम बच्चे आप देखते ही नहीं। एक बच्चा मुझे बता दे कि जो बोल, मुझे ये बता दे चैट में कि मेरी EKLAVYA BATCH की कोई पीडीएफ उसको नहीं मिली हो, बता दे। एक बच्चा मुझे बता दे चैट बॉक्स में, जो जिसे पता है कहां ढूंढना है। देखो बोलते ना कि जिस चीज, जो चीज जहां पे होती है उसे वहीं ढूंढा करो। अब आप अगर जाओगे कपड़े की दुकान में, बोलोगे भाई मुझे चप्पल चाहिए, तो आपको सच में चप्पल ही मिल जाएगी खाने के लिए यार। <laughs> सही बात है कि नहीं? बंदा बोले कपड़े की दुकान में आके चप्पल मांग रहा है, दो जरा इसको पकड़ के चप्पल, दो चप्पल लगा इसके मुंह पे, इसको पता चल जाएगा कहाँ जाके कौन सी सामान मांगनी है। तो वैसे ही तुम्हारे साथ हो रहा है। अब तुम बोले हमको नोट्स नहीं मिल रहे क्योंकि तुम सही जगह जा ही नहीं रहे हो। अरे सही जगह जाना पड़ता है सर, कहाँ पे जाना पड़ता है एक्चुअल में? इसके लिए कहाँ पे जाना पड़ता है? इसके लिए आपको all about chemistry app है ना बच्चे, वहां पे जाना है। ओके, उसके बाद सर, उसके बाद स्टडी मटेरियल में जाना है। स्टडी मटेरियल में आप क्लिक करेंगे भाई मिल जाएगा, मिल जाएगा, मिल जाएगा, सब कुछ रखा हुआ है वहां पे। मैंने आज तक कभी यार अपना ट्वेल्थ का नोट्स मैंने बच्चों को दे दिया यार, तुम एंट्रेंस की बात कर रहे हो, ठीक है। यस, डाउनलोड ऑल पीडीएफ, देखो यहाँ पे कुल बंदा बोल रहा है डाउनलोड ऑल पीडीएफ, कोई दिक्कत ही नहीं है यार। यस, चलिए ये समझ में आ गया, बढ़िया से आ गया समझ में, बहुत बढ़िया आ गया। अब इसके बाद एक और चीज समझ में आई कि सर अगर मैं अल्कोहल में मिले तो लगे अल्कोहल जैसा, पानी में मिले तो लगे पानी जैसा, वो गाना गया, इधर अलग सीन होने वाला है, ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक कुछ अलग ही बोल रहा है। अल्कोहल जब अल्कोहल से मिलता है मेरे भाई तो ईथर बन जाता है। अब देखो तो सही, यहां पे सीन अलग हो रहा है। अल्कोहल, अल्कोहल मिलाया सर क्या बाहर जाएगा? पानी तो बाहर जाएगा, लेकिन बनने वाले भाई साहब हमारे क्या हो जाएंगे? आर ओ आर। अच्छा पानी बाहर चला गया, जी हाँ, इस वजह से, यही वजह है, यही वजह है, क्या वजह है? यही वजह है कि भाई जो ईथर है ना उसको अल्कोहल का एनहाइड्राइड बोला जाता है। क्यों? अल्कोहल से पानी निकल गया, पानी का निकलना, पानी का निकलना इज समथिंग लाइक कि भाई ये अल्कोहल का ही डिहाइड्रेशन हो गया, बराबर कि नहीं? तो इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे एनहाइड्राइड ऑफ अल्कोहल। ईथर जो होता है वो एनहाइड्राइड ऑफ अल्कोहल होता है एक्चुअल में। बोलो ये बात समझ में आई? बोलो ये बात समझ में आई? तो कहीं पर अगर ऐसा लिख दिया कि एनहाइड्राइड ऑफ अल्कोहल ये कौन सा कंपाउंड है, बोलो जरा, यस एनहाइड्राइड ऑफ अल्कोहल ये कौन सा कंपाउंड है, तो टिक मार्क करना, ये ईथर है। क्या है ये? ईथर है। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? अरे कहीं पर ऐसा है जो तुम बेहोश हो रहे हो, कहीं पर ऐसा जो तुम बेहोश हो रहे हो, बोलो जरा, अल्कोहल में अल्कोहल मिले तो भाई ईथर बन जाता है। साथ में एक और चीज ध्यान देना, कभी कभी ऐसा भी होता है कि ईथर जो होता है ना बच्चे, वो इस तरह से, ये दिखाई दे रहा है, ये ईथर है। लेकिन आपको मैं बता दूं कि ईथर जो होता है ना बच्चे, साइक्लिक वाला भी होता है। सर ये साइक्लिक ईथर क्या होता है? साइक्लिक ईथर को हम बोलते हैं इपोक्साइड। ये नाम थोड़ा सा डेंजर जरूर होगा आपके लिए, बहुत सारे बच्चों के लिए डेंजर होगा कि सर ये नाम क्या है यार, क्या बता क्या रहे हो आप, मतलब इपोक्साइड ये क्या होता है? तो देखो दो कार्बन आपने लिया और इन दोनों को आपने इस ओ से जोड़ दिया, सी ओ सी, इसकी वैलेंसी पूरा कर दी इस तरह से। तो मतलब मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि इस तरह के अगर आपको नेचर दिखाई देंगे तो इसको हम इपोक्साइड बोलते हैं। ये जो होता है कहीं ना कहीं ये साइक्लिक ईथर का नेचर दिखाते हैं। ये क्या दिखाते हैं? साइक्लिक ईथर का नेचर दिखाते हैं। क्या ये बात एकदम दिमाग की नसों में जाके अटैक कर रहा है, एकदम नर्व्स में, नसों में सेट हो गया एकदम। सर मजा आ गया, एकदम मजा आ गया। यस बोलो पहले, हर एक चीज एकदम क्लियर है ईथर के बारे में। सर क्लासिफिकेशन भी बता दो सर, आज क्लासिफिकेशन भी बता दो। ये लेना बच्चे, यहां पर आने वाला क्लासिफिकेशन। सर इतनी गरीबी क्यों चाहिए आपके पास, पेज की बड़ी किल्लत लग रही है। अरे यार जगह है तो यूटिलाइज कर रहा हूं, और क्या। Classification of ether, classification of ethers. Sir इतना आराम आराम से करा रहे हैं आप बच्चे, देखो भगा के भी क्या होने वाला है। अरे तुमको समझ में आएगा तो पैसा वसूल है। सर फ्री में पढ़ रहे हैं, कौन सा पैसा वसूल करवा रहे हो हमसे? अरे फ्री वाला पैसा वसूल यार, डेटा हमारा जो खर्चा हो रहा है वो समझ के चलो। क्लासिफिकेशन ऑफ ईथर में दो चीजें आने वाली है। पहला आएगा सिमेट्रिकल, पहला आएगा symmetrical ether, oh my god, और दूसरा जो आने वाला है अनसिमेट्रिकल ईथर। अनसिमेट्रिकल ईथर, सिमेट्रिकल का एक और नाम होता है, थोड़ा मैं नीचे लिखता हूं इसको, अनसिमेट्रिकल ईथर। सिमेट्रिकल का एक और नाम होता है, मैं आपको दिखा देता हूं, पहले जरा देख लो, अनसिमेट्रिकल ईथर। सर ये अनसिमेट्रिकल क्या होता है, ये अनसिमेट्रिकल ईथर क्या है, अनसिमेट्रिकल ईथर क्या है? तो मैं आपको बता दूं कि जो सिमेट्रिकल ईथर होता है उसमें इसको हम सिंपल ईथर के नाम से भी जानते हैं। अरे बड़ा सिंपल ईथर है, पढ़ने के हिसाब से नहीं बोला जाता है, नहीं तो बोलेंगे सर बड़ा सिंपल ईथर, इसको क्यों पढ़ा रहे हो, डेंजर वाला पढ़ाओ, खतरनाक वाला पढ़ाओ। ये भगवान डुबा ले मुझे, उठा ले उठा ले। सिंपल ईथर का मतलब वो नहीं है रे बच्चे, सिंपल का मतलब यहां पर है कि दोनों alkyl group same to same, same to same, मतलब कि आर ओ आर अगर ऐसा है डैश के रूप में तो आप बोलेंगे कि R equal to R dash है। और यही चीज यहां पर नजर आएगी आपको, इसको हम बोलेंगे M I X E D mixed ether, जिसमें हम बोलेंगे आर ओ आर डैश अगर है तो यहां पर R is not equal to R dash है। क्या ये बात बड़ी बढ़िया तरीके से हजम हो गई, एकदम मजा आ गया? बोलो पहले। ये फास्ट लूंगा बच्चे। पीयूष अभी तो माहौल बन रहा है, अरे अभी तो शुरुआत हुई, अभी तो पार्टी शुरू हुई है मेरे दोस्त। यस अभी तो पार्टी मैंने शुरू किया है, अभी तो बस उड़ेंगे अभी हम लोग, टेंशन मत लो। कुछ लोग लग रहा है सर इतना डीपली क्यों जा रहे हो, इतना डीपली तो हमारे कॉलेज में बोर्ड में भी नहीं सिखाया था। यस कॉलेज वाले भी हमसे EKLAVYA से पहले खत्म करते हैं चैप्टर, नहीं कितने लोग के साथ ऐसा है कि कॉलेज वाले EKLAVYA से भी फास्ट पढ़ाते हैं, सिनॉप्सिस के नाम पे, ऐसा बोर्ड के कंटेंट के नाम पे सिनॉप्सिस में भी घोटा घोटाला कर देते हैं। ऐसा कितने लोग के साथ में हुआ कॉलेज में? हाथ ऊपर करो जरा फटाफट। यस, थम्स अप कर दो, समझ में आ जाएगा मुझे। थम्स अप कर दो, थम्स अप कर दो बच्चे, मजा आ जाएगा एकदम। कितने लोग ऐसा लग रहा है कि यार कॉलेज में ना सर EKLAVYA BATCH से भी फास्ट पढ़ाते हैं, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि सिनॉप्सिस का भी सिनॉप्सिस हो जाता है वहां पे। यस, एग्री कर रहे होंगे मुझसे बहुत से लोग। अब आने वाला नॉमेनक्लेचर। देखो नॉमेनक्लेचर जो है ना ऐसी चीज है ना भाई जो रट्टा मारने से नहीं काम बनने वाला है, बस पैटर्न समझना पड़ेगा। नॉमेनक्लेचर सर हम किसका किसका पढ़ने वाले हैं, इस पेज में हम सबका पढ़ डालेंगे। पहला तो पढ़ेंगे अल्कोहल का। तो अल्कोहल का जो नॉमेनक्लेचर है ना, आईयूपैक की बात करूंगा मैं जनरली, तो इसका पैटर्न है alkane E replace by OL, alkanol का पैटर्न है ये। कौन सा पैटर्न है? अल्कनॉल का पैटर्न है। यस, क्या बात है, क्या बात है भाई, इधर तो एकदम थम्सअप की बौछार लग गई है। यस, बिल्कुल सही सर, एकदम सिनॉप्सिस के अंदर भी सिनॉप्सिस लेते हैं। हम टेंशन में आते हैं कि चैप्टर में इतना ही है क्या भाई, हम टेंशन में जाते हैं भाई चैप्टर में इतना है क्या। यस, सही बात है, यस और नो। चलो, alkane becomes alkanol, alkane becomes alkanol, alcohol को अल्कनॉल बोलते हैं। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो जरा देख लो। अगर मैंने एक एग्जांपल ले लिया C H three C H two C H two O H, तो हम बोलेंगे यार तीन कार्बन से बन गया प्रोपेन, एक कार्बन से बन गया ऑल। जनरली हम क्या बोलना चाहते हैं कि लॉन्गेस्ट कार्बन चेन लो, लॉन्गेस्ट कार्बन चेन लो, select the longest carbon chain containing functional group और उसका अल्केन बनाओ। जो अटैचमेंट है उसका नंबरिंग करना होता है। जैसे मैंने यहां पे कर दिया प्रोपेन के एक नंबर पे ऑल, प्रोपेनॉल। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? यस और नो? यस और नो, कोई दिक्कत है? चेक कर बच्चे जरा, दूसरा मैं दे रहा हूं, नंबर सेकंड दे रहा हूं मेरे भाई, नंबर सेकंड दे रहा हूं, C H three C H C H two O H. ये कंपाउंड काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कॉमन नेम के लैंग्वेज में भी इसको बता दूं मैं, कॉमन नेम के लैंग्वेज में इसको हम आइसोब्यूटाइल बोलते हैं, आइसोब्यूटाइल अल्कोहल। क्या बोलेंगे? Isobutyl alcohol. और दूसरा जो हम बोलने वाले हैं, लगातार कितने कार्बन है? तीन, एक दो नंबर पे मिथाइल है, तो हम बोलेंगे टू मिथाइल प्रोपेन के, प्रोपेन जो कंपाउंड है इसके एक नंबर पे ऑल अटैच है। क्या ये बात समझ में आई सबको? कैसे सर? देखो लॉन्गेस्ट कार्बन चेन लेना है, यहां पे मैं आपको पूरा नॉर्मल नहीं सिखाने वाला हूं, बस आपको पैटर्न बताऊंगा कि यार होता क्या है। देखो एक दो तीन तो ब्रांच का नाम पहले आएगा और जो OH अटैच है उसका नाम आप यहां पर दिखाते हो इस तरह से। कोई दिक्कत, कोई डाउट? अब ऐसा कुछ भी ले सकते हैं। तो सर अगर डबल बॉन्ड कोई आ गया, फॉर एग्जाम्पल अगर कोई डबल बॉन्ड आ गया, मान के चलो अगर कोई डबल बॉन्ड आ गया तो सर कैसे करेंगे? ऐसा हो सकता है ना डबल बॉन्ड भी आ सकता है कंपाउंड में, तो, तो भी हम काउंटिंग कहां से करेंगे? अल्कोहल के यहां से ही करने वाले हैं। देख ले बच्चे, तो भी हम काउंटिंग कहां से करेंगे? अल्कोहल के यहां से ही करेंगे। मतलब, मतलब जैसे C H three C H double bond C H two O H. इसका कॉमन नेम जो होता है ना बच्चे, क्रोटोनॉइल अल्कोहल होता है, इसको हम क्रोटोनॉइल अल्कोहल बोलते हैं। लेकिन अगर इसके आईयूपैक की बात किया जाए तो लॉन्गेस्ट कार्बन चेन में कितने कार्बन, लगातार कितने कार्बन है सर? चार कार्बन है, एक दो तीन चार, चार कार्बन को हम बोलेंगे ब्यूट। ब्यूट के एक नंबर पे OH है, वहीं से काउंटिंग करो, एक दो नंबर पे डबल बॉन्ड है, दो नंबर पे डबल बॉन्ड, एक नंबर पे ऑल, तो ये इसका आईयूपैक नेम बन गया। अल्कोहल का आईयूपैक नेम एकदम बढ़िया से टाटा बाय बाय। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत है? यस। कोई कंफ्यूजन है तो बोल दो, अरे कोई डाउट है तो बोल दो, कोई दिक्कत है तो बोल दो। सर बोर्ड का लेक्चर है क्या आज? नहीं ना मेरे भाई, हम रोज बताते हैं कि जब EKLAVYA BATCH आएगा तो हम बाकी सारी चीजों को थोड़े टाइम के लिए रोक देते हैं। नहीं, यूनिवर्स में सारी चीजें कुछ समय के लिए रुक जाती हैं और वो समय है 48 घंटे। एग्री कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? यस। तो भाई खौफ है ये, खौफ है ये, खौफ है ये मार्केट में EKLAVYA का। आगे क्या होने वाला है सर? आगे क्या होने वाला है? आगे अब हम बात करेंगे फिनॉल के बारे में। देखो फिनॉल का जो कॉमन नेम है ना, आपको मैं पहले बता दूं कि आपको टेक्स्ट बुक से पूरा रट्टा मारना है। कॉमन नेम टेक्स्ट बुक उठाओ और पूरा रट डालो। सर रट्टा वर्ड यूज कर रहे हैं आप साइंस में, चलता है क्या? जो सच हो मैं बता रहा हूं, क्योंकि होगा क्या मैं आपको बता रहा हूं कि एक्चुअल में आपको याद होना चाहिए, जैसे कि क्रिसॉल, कैटेचॉल, रिसोर्सिनॉल, ठीक है, फ्लोरोग्लिसनॉल, ये बाय डिफॉल्ट आपको याद करना है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि ए, और ये ऐसा भी नहीं है, ये ऐसा भी नहीं है, ये ऐसा भी नहीं है कि भाई इसे आपने आज याद कर लिया तो कल आपको याद रहेगा, ये वो भी ऐसा भी नहीं है, ये वैसा भी नहीं है। तो सर कैसा है ये? ये जो है ना आपको डेली पढ़ना पड़ेगा, एग्जाम के दो दिन पहले भी पढ़ना पड़ेगा, एग्जाम के दिन भी पढ़ना पड़ेगा। मतलब ये क्योंकि क्या होता है मालूम है, एक ही जैसे दिखते हैं ना सब नाम तो मिक्सअप होने लगता है, इसीलिए आदत डालो इसको बार बार पढ़ने की। तो अगर मैं फिनॉल की बात करूंगा तो फिनॉल में अगर मैं नॉर्मल ले लूँ कंपाउंड तो बाय डिफॉल्ट वो तो फिनॉल ही होता है। जैसे कि अगर ये कंपाउंड मैंने ले लिया तो हम बोलेंगे भाई ये फिनॉल है, कोई दिक्कत नहीं है। ये क्या है मेरे पास, सिर्फ OH आ गया तो फिनॉल है, इसको हम क्या बोलते हैं, फिनॉल बोलते हैं। लेकिन इसका जो आईयूपैक का पैटर्न है वो भी ध्यान देना कि बेंजीन के ऊपर OL है, तो इसका नाम बेंजीनॉल के रूप में भी इसको लिखा जाता है, तो इसको हम बेंजीनॉल के रूप में भी देखते हैं। बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत हुई बच्चे यहाँ पर? सबको समझ में आया मैं क्या बता रहा हूँ? कोई कंफ्यूजन? लेकिन अगर मैं बोलूँ कि नहीं मेरे पास अगर फंक्शन ग्रुप जो अटैच मैं कर रहा हूँ OH, उसके साथ में कुछ ऐसा आ गया जहां पे हम बोल सकते हैं क्रिसॉल वाला नेचर आ गया, मतलब फंक्शन ग्रुप तो है ही लेकिन कहीं ना कहीं सी एच थ्री भी आ गया, तो इस बंदे का नाम होगा क्रिसॉल कौन से नंबर पर अटैच है, एक दो पे, तो हम इसको दो टू क्रिसॉल मतलब कि ओ बोल सकते हैं। इसका जो नाम होगा वो हम क्या लिख सकते हैं, ओ क्रिसॉल। क्या बोल सकते हैं हम, ओ क्रिसॉल। और आईयूपैक नेम की बात करेंगे तो भाई आप देखो दो तरह से नाम हो सकते हैं, एक दो दो नंबर पे मिथाइल है तो आप बोलेंगे टू मिथाइल फिनॉल, ये इस तरह से हो सकता है। बोलो समझ में आया, कोई दिक्कत है कहीं पर भी, किसी को भी चेक कर बच्चे, टू मिथाइल फिनॉल में कोई डाउट हो रहा है, कहीं पर कोई ऐसा बच्चा बेहोश हो रहा है, अरे सर मैं बेहोश हो गया। नंबर थर्ड, ऐसा आप कोई भी फंक्शनल ग्रुप लेके कर सकते हो, ऑर्थो मेटा पैरा बड़ा बेसिक चीज़ है वो, उसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर ये ओ OH है, यहाँ पे एन ओ टू है, तो हम सीधा सीधा बोलेंगे एम नाइट्रोफिनॉल, यहाँ पर कोई दिक्कत ही नहीं होगी, कोई कंफ्यूजन ही नहीं है। तो हम बोल भी सकते हैं कि यार थ्री नाइट्रोफिनॉल है इसका नाम, इसका नाम क्या है, थ्री नाइट्रोफिनॉल, कोई कंफ्यूजन नहीं है। लेकिन अगर जब हम डाई वाला पैटर्न अपनाने लगते हैं, मतलब हम कुछ ऐसा कंपाउंड लेते हैं जहां पे O H O H same to same आ जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर ओ एच ओ एच एक और दो नंबर पे अटैच है, कहाँ पे अटैच है, एक और दो नंबर पे अटैच है। तो इसका कॉमन नेम जो होता है ना, अपने को रट्टा मारना है भाई, कैटेचॉल, कुठेचॉल। अरे कैटेचॉल का मतलब क्या है, नाम है, केम छुम नहीं बोल रहा हूं मैं, बंगाली नहीं बोल रहा हूं। अरे सर आपको बंगाली आने लगी क्या, आपको बंगाली आने लगी क्या, कैटेचॉल बोल रहे हो, है? बंगाली नहीं बोल रहा हूं मैं, ये कैटेचॉल एक नाम है। दिक्कत है कहीं पर सर आयुपैक क्या होगा, अरे मेरे भाई आयुपैक में तू ऐसा कर दे, ये दोनों फंक्शन ग्रुप है, तो एक काम करते हैं ना कि बेंजीन ले लेते हैं पूरा और वन कॉमा टू पे डाई ऑल लगा देते हैं, मतलब ये बन जाएगा बेंजीन वन कॉमा टू डाई ऑल। बोले ये बात समझ में आई, कोई दिक्कत कोई डाउट किसी को भी? अब ऐसा ही अटैचमेंट आप करते चले जाओ, आपको आंसर मिल जाएगा। कैटोचॉल, रिसोर्सिनॉल, ठीक है, उसके बाद क्विनॉल आ जाएगा, एक और चार पे क्विनॉल आ जाता है। तो ये आपको क्या हो गया बच्चे, फिनॉल का आयुपैक नेम या फिनॉल का नॉमेनक्लेचर समझ में आ गया। अब हम बात करेंगे ईथर। ईथर एक ही पेज में सारे आयुपैक आ गए सर, क्या कमाल किया आपने। ईथर में क्या होता है जनरली मैं आपको बता दूं, ईथर का पैटर्न है अल्कोक्सी अल्केन, बस ये पैटर्न को फॉलो करना आयुपैक के लिए, बस ये पैटर्न फॉलो करना, अल्कोक्सी अल्केन का पैटर्न। कौन से पैटर्न को फॉलो करेंगे, अल्कोक्सी अल्केन का पैटर्न। सर डबल बॉन्ड आया तो कहां से काउंटिंग करने का, तो भी फंक्शनल ग्रुप से काउंटिंग करने का, मतलब OH के यहां से काउंटिंग करने का, OH के यहां से काउंटिंग करने का। बोलो समझ में आया? यस सर। EKLAVYA BATCH में बायो नहीं है क्या? नहीं बच्चे, बायो नहीं है। जो चीज हमसे हमें हमारी टीम में नहीं है उसे हम गुमराह नहीं करते कि चल भाई आजा तुझे दूंगा, लॉलीपॉप आपको दे दूं पहले, ठीक है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बायो सब्जेक्ट नहीं है तो बायो आपको जहां से पढ़ना है पढ़िए, कोई रिलैक्सेशन कोई बाउंडेशन नहीं है, लेकिन आपको फिजिक्स, CHEMISTRY और मैथ्स बेस्ट टू बेस्ट हम यहाँ पे देने का ट्राई कर रहे हैं, ठीक है। चलिए बात करेंगे अल्कोक्सी अल्केन की। तो अगर मैं आपसे एग्जांपल ले लूं कि भाई अगर मेरे पास सी एच थ्री है, ओ है और यहां पर आ गया सी टू एच फाइव, देखो रूल बड़ा सिंपल है, कम कार्बन का बनाना अल्कोक्सी। क्या बोल रहा हूं, कम कार्बन का बनाना अल्कोक्सी।
कम कार्बन का बनाना अल्कोक्सी। सर सीटी में कॉमन नेम आते हैं, छपता है। ये बच्चा बोल रहा है आता है, अरे आता नहीं है, छपता है भाई। सीटी बोल रहे हैं तुम्हें, बोर्ड नहीं बोल रहे जहां पे बाउंडेशन रहेगा, ऑप्शन रहेंगे, चलो चार में से तीन करना है। सीटी में मतलब पूरी क्लास ट्वेल्थ की बुक आनी चाहिए, वो तुमसे कुछ भी लाइन पूछ सकते हैं, कहीं से भी आ सकता है। फिजिकल प्रॉपर्टी बनेगा, बन सकता है यार, क्यों नहीं बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है, ठीक है। यहां देखो जरा, कम कार्बन वाला क्या बन जाएगा सर, तो कम कार्बन वाला बन जाएगा अल्कोक्सी, मतलब सर आप बोलना चाह रहे हो मिथॉक्सी, बिल्कुल सही जवाब। और दो कार्बन से बन जाएगा इथेन, ये भी बिल्कुल सही जवाब, नाम आ गया मिथॉक्सी इथेन। क्या ये बात समझ में आई, क्या ये बात समझ में आई सर? दूसरा एग्जांपल जरा लो, हमको और क्लैरिटी मिलेगी। तो अगर मैंने दूसरा एग्जांपल ले लिया कुछ थोड़ा सा डेंजर तरीके का, कंफ्यूज मत होना मेरे भाई, अरे कंफ्यूज मत होना सर, ये क्या लिख दिए, कम कार्बन कहाँ पे, पहले उसको देखो, कम कार्बन का बना दो अल्कोक्सी, मतलब बन गया मिथॉक्सी, और ज्यादा ज्यादा कार्बन का बन जाएगा अल्केन, ज्यादा ज्यादा कार्बन का बन जाएगा अल्केन। क्या ये बात समझ में आई, क्या ये बात समझ में आई? मतलब सर आप ये बोलना चाह रहे हो कि ये दो तीन चार से ब्यूटेन बन जाएगा, बिल्कुल सही जवाब। तो नाम आ जाएगा हमारे लिए मिथॉक्सी ब्यूटेन। कहानी में थोड़ा सा ट्विस्ट है, वो मैं लेकर आता हूं बाद में, पहले जरा देख लो, नाम आ गया मिथॉक्सी ब्यूटेन। क्या ये बात एकदम क्लियर है? एकदम क्लियर है सर, एकदम क्लियर है सर, आप क्या बोल रहे हैं, एकदम क्लियर है, मस्के जैसा क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। यस बोलो, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? पहले मैं बेहोश होता था, अब मजा आ रहा है। यही फर्क होता है बच्चे जब आपका रिवीजन होता है, यही फर्क है, यही डिफरेंसेस है दोनों में, कि जब पहली बार पढ़ते हैं और जब दूसरी बार पढ़ते हैं तो डिफरेंस एकदम साफ नजर आएगा कि अरे सर अब मजा आ रहा है। यस बोलो, है कि नहीं? यस। तो यहां पर फर्क यह है कि एक दो दो नंबर पे ये ऑक्सी अटैच है, आपको दो नंबर स्पेसिफाई करना पड़ेगा। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? सिर्फ मिथॉक्सी से काम नहीं चलेगा, सिर्फ मिथॉक्सी से काम नहीं चलने वाला है। आया समझ में? मेरे ख्याल से आपको एक आइडिया मिल ही गया होगा, बट एक लास्ट ले लेता हूं मैं जो काफी फेमस होता है, ठीक है। फेमस इसलिए होता है क्योंकि भाई ये बेंजीन से रिलेटेड रिलेटेड होता है। तो अगर मेरे पास बेंजीन रिंग है और उसके ऊपर अगर हमने ये कर दिया है तो हम इसका कॉमन नेम क्या बोलेंगे? तो हम बोलने वाले हैं, ध्यान देना जरा यहाँ पे, इसको हम बोलेंगे मिथॉक्सी, नो डाउट इसका जो नाम हो जाएगा हो जाएगा बेंजीन। तो हम यहाँ पे सिंपली नाम लिखेंगे मिथॉक्सी बेंजीन, ये आईयूपैक नेम है। लेकिन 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 ये बंदा जो जाना जाता है ना जिस नाम से, वो नाम भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट, इसको हम एनिसोल बोलते हैं। क्या ये बात एकदम दिमाग की नसों में उतर गया सर, छप गया एकदम, पूछो ही मत। जो जबरदस्त तरीके से छपा है ना, हंगामा, एकदम हंगामा वाला माहौल बना है। बोलो मजा आया? मजा आया कि नहीं पहले वो बता दो। ऐसा लगा कि नहीं धमाल मचा है सर, एकदम फुल धमाल मचा है, मजा आ गया देख के, मजा आ गया लेक्चर देख के। अब आगे क्या, अब आगे हम स्पेसिफिक लेके चलने वाले हैं, क्योंकि जो डिटेलिंग थी ना पहले चैप्टर की वो मैंने सब दे दिया, अल्कोहल का भी दे दिया, फिनॉल का भी दे दिया, ईथर का भी दे दिया। अब हम सिर्फ और सिर्फ अल्कोहल पढ़ेंगे। सर मुंह में पानी आ रहा है सर, अल्कोहल का नाम सुनते ही मुंह में पानी आ रहा है सर, क्या करूं मैं? भाई पीने के लिए नहीं दे रहा हूं, पीने के लिए नहीं दे रहा हूं, बनाने का सिखाऊंगा मैं कैसे बनाते हैं, ठीक है। मुंह में पानी आ रहा है, सुधरेंगे नहीं तुम लोग मतलब। यहां देखो जरा, तो अब आने वाला है प्रिपरेशन ऑफ अल्कोहल। ये सिनॉप्सिस का है भाई पैटर्न, ध्यान देना इस बात को। तो कोई ये बैठ के ना, ये कोई ये मान के ना चले कि चलो भाई दस दस एग्जाम्पल कराओ सर, भाई वो एंट्रेंस लेवल पर नहीं होता है, वो होता है आपके लिए बोर्ड लेवल पर। एंट्रेंस से बस आपको वो कंटेंट याद होना चाहिए, अच्छा इसको मिलाने पर ये ऐसा कुछ तो होता था, है कि नहीं, इसको मिलाने पर ऐसा कुछ तो होता था। बोलो पहला प्रिपरेशन क्या है भाई? First preparation of this chapter from alkyl halide, जो कि बहुत ज्यादा इजी है। Number first from alkyl halide, जहां पर आप करते थे अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस। क्या होता था मालूम है? आर एक्स ले लो और एक्वेस सॉल्यूशन ऑफ के ओ एच मिला दो या फिर एन ओ एच मिला दो, इसको आप बॉईल करते थे। बॉईल करने के बाद यहां से के एक्स बाहर चला जाएगा और जब ये भाई साहब बाहर जाएंगे तो हमारे पास बड़ा प्यारा सा आंसर बनता था जिसका नाम था अल्कोहल, और यहां से के एक्स बाहर, इस भाई साहब का नाम है अल्कोहल। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? बोलो यस, बोलो मेरे भाई, ओ मेरे भाई यस, बोलो सर समझ नहीं आया, मजा आ रहा है, क्या बात है, प्यार हो गया CHEMISTRY से, ये हुई ना बात, ये हुई ना बात, जोश आ जाता है ऐसे कमेंट देख के। यस पिक्चर क्लियर है। लेकिन अगर मैं इसी को इस तरह से भी कर सकता हूं, देखो इसी रिएक्शन को ना हम इस तरह से भी कर रहे हैं कि मैंने मॉइस्ट सिल्वर ऑक्साइड ले लिया। मॉइस्ट सिल्वर का मतलब है मॉइस्ट मतलब मॉइस्चर, पानी वाला। तो अगर मैंने क्या लिया, सिल्वर ऑक्साइड में मैंने पानी मिला दिया तो आंसर बन जाता है ए जी ओ एच, ये ऐसा बन जाएगा। और यही रिएक्शन मैं क्या करता हूँ, रिपीट कर रहा हूँ इस तरह से कि मैं अगर आर एक्स ले लेता हूँ और इसमें ए जी ओ एच मिलाने के लिए आ गया कभी एग्जाम में, और एरो पे लिख दिया आपको बड़े प्यार से मॉइस्ट सिल्वर ऑक्साइड, एरो पे देखो ये नहीं मिलाया होगा, सीधा एरो पे यही देंगे, तो भी आपके दिमाग में ना एकदम छपना चाहिए कि यार ए जी एक्स बाहर जाएगा और उसकी जगह पर आर ओ एच आ जाएगा। बोलो समझ में आया? यहां से क्या बाहर चला गया, ए जी एक्स बाहर चला गया, तो ये जो बनेगा ना वो अल्कोहल बन जाएगा। क्या बन जाएगा? अल्कोहल बन जाएगा। बोलो ये बात समझ में आ गई? कोई दिक्कत है? तो पहला रिएक्शन क्या एकदम सबको एकदम क्लियर है? बोलो एकदम क्लियर है बच्चे, एकदम क्लियर है? बोलो कोई डाउट है कहीं पर भी, किसी को भी? मजा आया कि नहीं पहले बता दो, मजा आया कि नहीं आया? धमाल मचा, बवाल हुआ, अंगार लगे सर, एकदम जबरदस्त लग गया है, अंगार लग गया एकदम अंदर तक। अब जरा देख बच्चे, नंबर सेकंड शुरू होने जा रहा है। नंबर सेकंड जरा देखो, नंबर सेकंड है by acid catalysed, by acid catalysed, by acid catalysed Hydration of alkene by acid catalysed hydration of alkene. अगर मेरे पास कोई एसिड कैटलाइज करने वाला हूं, पानी मिलाने वाला हूं अल्कीन के अंदर, तो कैसे करेंगे? बड़ा सिंपल है, बड़ा सिंपल है, ध्यान देना यहाँ पे। अगर मैंने इथीन ले लिया, C H two double bond C H two, M H T C T level पर मैं आपको बोलूंगा कि आप डायरेक्टली पानी मिला दो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत ही नहीं है, डायरेक्टली पानी मिला दो H प्लस के प्रेजेंस में। M H T C T level पर बोलूंगा, लेकिन बोर्ड लेवल पर हम क्या बोलते हैं इसको? बोर्ड लेवल पर हम बोलते हैं कि भाई यहां पर क्या करना है, एच टू एस ओ फोर आपको मिला के दिखाना पड़ेगा, बट एंट्रेंस में थोड़ी आपको दिखाना है, है कि नहीं? एंट्रेंस में दिखाना है क्या दोबारा से नहीं दिखाना है। अब क्या करेंगे sir, Markovnikov rule, anti Markovnikov rule, symmetrical unsymmetrical use करो। ये सिमेट्रिकल है, H को कहीं पर भी भेज दो, आपकी मन मर्जियां चलेंगी, यहां पर आपकी मन मर्जियां चलेंगी, और इस मन मर्जियां के चलते आपको यहां पे आंसर मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? C H three C H two O H. इस भाई साहब को हम बोलेंगे इथाइल अल्कोहल। और एक और आपके लिए इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे रहा हूं मैं कि ये अल्कीन से बनने वाला एकमात्र प्राइमरी अल्कोहल है, हाइड्रेशन की मदद से, हाइड्रेशन की मदद से, हाइड्रेशन की मदद से, मतलब पानी मिलाने की मदद से ये एकमात्र ऐसा कंपोनेंट है जो प्राइमरी अल्कोहल है। ध्यान देना यहां पे सर, अगर मैंने प्रोपीन लिया तो वहां पर भी बन जाएगा ना प्राइमरी अल्कोहल, तो मेरा आंसर है नहीं। यही गलती तो होती है लोगों से। एग्जाम में क्वेश्चन बताया एमएचटीसीटी में, which of the following alkene, which of the following alkene helps to prepare primary alcohol using hydration. आपको ऑप्शन दे रहेगा ethene, propene, but dash two dash ene, या फिर जो भी रहेगा पेंटीन। बहुत सारे बच्चे तो इथीन मार्क करते तो अच्छी बात है, प्रोपीन को भी सोचते हैं कि हाँ सर ये आंसर होगा, या फिर वो आएगा बोथ ए एंड बी। तो बहुत से लोग क्या करते हैं, बोथ ए एंड बी पे मार्क करते हैं। अच्छा इथीन भी बनाएगा, प्रोपीन भी बनाएगा। पेपर बड़ा इजी आया था सर, बड़ा मजा आ गया, आपका आपका पढ़ाया हुआ आया था। अरे मेरे भाई देखो पहले क्वेश्चन को, इथीन एकमात्र ऐसा अल्कीन है जो सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी बनाता है। बोलो समझ में आया sir? H two S O four वाला ऐसे ही होगा ना sir? H two S O four वाले में थोड़ा सा वैरायटी और होती है बच्चे। एच टू एस ओ फोर वाला मैं बता देता हूं, लेकिन बच्चे ना बड़े चालाक होते हैं, सर को ऐसे गुमराह करेंगे ना कि सर ऑटोमेटिक दिखाएंगे कि हाँ sir H two S O four वाला भी तो ऐसे ही होता है। मेरे बच्चे बल्क मोटिवेशन, इधर देखो एच टू एस ओ फोर में आप रियल में इसको पहले आप क्या करते थे, सल्फ्यूरिक एसिड मिलाते थे, फिर आप इसको बोलेंगे प्लस है, ये माइनस है, माइनस यहाँ जाएगा, प्लस यहाँ जाएगा, फिर आपका आंसर बन जाता था C H three C H two H S O four, फिर आप इसमें पानी मिलाते थे और पानी मिलाने के बाद तब यहाँ से ये एच टू एस ओ फोर वापस बाहर चला जाता था और तब आपका प्यारा प्यारा आंसर बनता था जो कि ये, ये होता था। देखो C H three C H two O H, इतना बड़ा प्रोसेस आप करते थे बोर्ड एग्जाम पे। बोर्ड लेवल में आपको ये दिखाना होता था। कुछ याद आया? एक दिखाना ताकि आपको बस याद रहे। बोलो समझ में आया कुछ? कुछ समझ में आया? अरे नहीं समझा, नहीं समझा, नहीं समझा, समझ गए पक्का? बहुत बढ़िया। देख बच्चे, बल्क मोटिवेशन ये ऐसा होता था बोर्ड लेवल पे। बोर्ड लेवल में आप ये रिएक्शन ऐसे करेंगे, लेकिन एंट्रेंस में आ गया तो आप इसको ऐसे टैकल करेंगे। अगर आ गया एसिड हाइड्रोलिसिस से बताओ क्या बनेगा, तो सीधा ये ले लेना, सीधा ये ले लेना, चलेगा? कोई दिक्कत, कोई डाउट कहीं पर भी? सब प्रोपीन करके दिखाओ ना इसके अंदर, क्योंकि आपने बोला ये प्राइमरी बनेगा तो फिर प्रोपीन क्या बनेगा। देखो प्रोपीन में ना बच्चे सिमेट्रिकल नहीं होने की वजह से ये मार्केट को आपको फॉलो करेगा। सीधा पानी मिलाओ, सीधा पानी मिलाने का। यस, आगे क्या है भाई, आगे क्या है सर? ये वाला OH यहां चला जाएगा, ये वाला H यहां चला जाएगा, उसके बाद दुनिया जानती है क्या होने वाला है। आंसर बन जाएगा C H three C H, ऊपर आ गया O H, single bond C H three. Sir ये तो सेकेंडरी अल्कोहल बन गया यार, कमाल करते हो यार तुम, ये तो आइसोप्रोपाइल अल्कोहल बन गया, मतलब सेकेंडरी अल्कोहल। जी हाँ, ये तो आइसोप्रोपाइल अल्कोहल का मतलब है कि सर ये तो सेकेंडरी अल्कोहल बन गया। ओ माय गॉड। अच्छा अगर मुझे टर्शरी करना होगा तो मुझे आइसोब्यूटिलीन लेना पड़ेगा। क्या लेना पड़ेगा एग्जाम्पल नंबर थ्री में? आइसोब्यूटिलीन लेना पड़ेगा। दिमाग को चला लो, दिमाग को चला लो। यस, देख लो इस तरह से क्या मिला दिया भाई इसके अंदर, पानी मिला दिया। जैसे ये हमने मिलाया, मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से OH कहाँ जाएगा, जिसके पास कम हाइड्रोजन है, और इस हिसाब से हमारे पास जो आंसर रहेगा ये भी बन जाएगा सी एच थ्री, ये भी सी एच थ्री है, यहाँ पे आ जाएगा OH, इसको हम बोलेंगे टर्ट ब्यूटाइल अल्कोहल। बोलो समझ में आया क्या? यहाँ पे बैठा हर एक बच्चा एकदम क्लियरिटी में जी रहा है, मतलब सर मजा आ गया, एकदम मजा आ गया। ये चिराग पाटिल बोले सर ऑर्गेनिक छोड़ो फिजिकल पढ़ाओ। मेरे बच्चे जागो ग्राहक जागो वाली तुम्हारी हालत है। तुमको पता है आरंभ बैच में हमारा फिजिकल खत्म होने आया, आपको पता ही नहीं है भाई। आरंभ बैच में फिजिकल हमने खत्म कर दिया है। यस, हमने आरंभ बैच में क्या क्या फिजिकल उड़ा दिया है मोस्ट ऑफ। तो भाई जाइए आरंभ बैच से फिजिकल को करिए ना बच्चे, हम कहां मना कर रहे हैं। और रही बात इसकी, तो हैलोजन डेरिवेटिव जो है ना उसका बहुत सारा रिएक्शन अल्कोहल में यूज होता है, इसीलिए अल्कोहल आपको इजी भी लगेगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी हेलोजन डेरिवेटिव करा दिया है। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत? अरे कोई डाउट? अरे कोई डाउट है तो बोल दो। मजा आ गया? ओ my God, entertainment sir energy कहां है आपकी? अरे भाई यही है, मैं भी यही हूं, एनर्जी भी यही है। आप अपनी एनर्जी दिखाओ, आप अपनी रीच दिखाओ, आप अपनी पहुंच दिखाओ, मजा आ जाएगा एकदम। सर फिफ्टी फिफ्टी पैटर्न है क्या बच्चे?
यस, तो मेरा आंसर है नहीं, बिल्कुल भी नहीं है। 50-50 पैटर्न इस साल आपके लिए नहीं है। बोलो समझ में आया? सीमा, सीमा बच्ची ध्यान दें, यहाँ पे क्या किया मैंने, मार्कोनिकॉफ रूल को फॉलो किया। मार्कोनिकॉफ रूल क्या बोलता है कि सर ये प्लस है, ये माइनस है, माइनस वाला उसके बाद जिसके पास कम हाइड्रोजन है, और एच जाएगा उसके बाद जिसके पास ज्यादा हाइड्रोजन है, बस बन गया सी एच टू बन जाएगा सी एच थ्री, काम खत्म, काम तमाम। बोलो कोई दिक्कत? अब कोई दिक्कत? अब कोई दिक्कत है बच्ची? अब कोई दिक्कत है? यस, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत है? चलो आगे बढ़ा जाए, बिल्कुल आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। अगला जो कंसेप्ट है जरा वो देख लेते हैं कि अगला कंसेप्ट क्या है आपके पास। अगला कंसेप्ट है हाइड्रोबोरेशन। अगेन अगर आप बात करेंगे, अगर सर ऊपर डबल बॉन्ड है क्या? बिल्कुल है ना बच्चे, यहाँ पे ये डबल बॉन्ड है, दिखाई नहीं दे रहा है अच्छे से। ये देखो C H three C double bond C H three, ये सी एच टू डबल बॉन्ड है, तो इसके पास अक्रॉस तो क्या होता है बच्चे, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड, जो डबल बॉन्ड उसके अक्रॉस में OH जाता है, ठीक है। Number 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 four, number four मतलब नेक्स्ट वाला, ये कौन सा टाइटल था? नंबर सेकंड था। नंबर थर्ड देख ले बच्चे, सर नंबर थर्ड क्या होने वाला है? नंबर थर्ड है आपके लिए hydroboration, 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 hydroboration oxidation, hydroboration oxidation. Sir ये कैसे होगा? अरे बड़ा सिंपल है यार, बड़ा सिंपल है। ये देखो क्या कैसे चालू करेंगे, इसका तरीका बता रहा हूं एंट्रेंस के लिए, ध्यान देना। जब भी आप कोई भी अल्किन आपको आएगा, कोई भी अल्किन आएगा तो यहां पे डायरेक्ट पानी मिलाओ, डायरेक्ट पानी मिलाओ। सिमेट्रिकल है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, सिमेट्रिकल है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, वही सेम कहीं पर कुछ भी अटैच करो आंसर बन जाएगा, आंसर बन जाएगा। ये देखो पहला हाइड्रोबोरेशन हो गया आपका। दूसरे वाले एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं कि सर अगर हमने प्रोपीन ले लिया तो बच्चे फिर से रिपीट कर रहा हूं, ये एंट्रेंस का पैटर्न बता रहा हूं, बोर्ड का पैटर्न नहीं है। अरे ये एंट्रेंस का पैटर्न है कि पानी मिलाने का, लेकिन क्या फॉलो करने का, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल फॉलो करने का। ओ माय गॉड, अच्छा तो सर बोलते थे किसी जमाने में कि जब हम एंट्रेंस करेंगे तो आपको शॉर्टकट बताएंगे। अब समझ में आया, अगर कहीं पर भी हाइड्रोबोरेशन आ गया, अगर कहीं पर हाइड्रोबोरेशन वर्ड आ गया, बी टू एच सिक्स आ गया, आपको वर्डिंग में कहीं पे दिखाई दिया कि भाई बी टू एच सिक्स है या हाइड्रोबोरेशन है, तो आपका सिर्फ और सिर्फ एक ही काम है। क्या काम है? एंटी मार्कोनिकॉफ रूल फॉलो करो। मतलब ये OH वहां जाएगा जहां पे ज्यादा हाइड्रोजन है और H वहां जाएगा जहां पे कम हाइड्रोजन है। आपको बिना हार्डवर्क किए, बिना मेहनत किए वही चीज मिल जाएगी जिसकी आपको तलाश है, जिसकी आपको तलाश है। मतलब C H three, C H two, C H two, O H. बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत? अरे कोई डाउट? अभिषेक बोले सर एमसीक्यू ले लो सर अब। अरे मेरे बच्चे, यही तो तुम्हारी पेशेंस नहीं है बच्चे, तुम लोग तुम्हारे पास पेशेंस है ही नहीं, कैसे सर्वाइव करोगे मुझे समझ में नहीं आ रहा है, कैसे सर्वाइव करोगे यार तुम लोग जिंदगी में। सिनॉप्सिस अभी ले चालू किया मैंने, मुश्किल से आधे घंटे हुए रहेंगे, एक घंटे हुए रहेंगे, और तुमको तुरंत एमसीक्यू चाहिए। भाई तुम कैसे सर्वाइव करने वाले हो जिंदगी में, मुझे वो बता दो। पेशेंस नाम की चीज ही नहीं है तुम्हारे पास। तुमको भी पता चैप्टर कितना बड़ा है, अभी एमसीक्यू लूंगा तो भाई चैप्टर कब पूरा करूंगा, अरे सिनॉप्सिस कब कराऊंगा, यस और नो। और मैंने तो बोला तो है ना कि आपको एंड में देने वाला हूं, एंड में कुछ है इसमें, टेंशन मत ले मेरे भाई, इसमें प्राइमरी अल्कोहल बनता है, बिल्कुल सही। आपको कोई भी आ गया इसके अंदर, आपको पैटर्न यही बताना है। बोलो समझ में आ गया? सर ये कितना छोटा ट्रिक आपने बता दिया, हम मर मर के बोर्ड में इतने बड़े बड़े कंसेप्ट पढ़ते थे, आपने तो ऐसे चुटकियों में उड़ा दिया इसको। अरे बाप रे सर ये कैसे हुआ, ये कैसे हुआ, ये ये कैसे हुआ, क्या बात है, क्या बात है। चलो आगे जरा देखते हैं रिडक्शन वाला मेथड। आगे आने वाले reduction number four, number four, yes number four. लेकिन एच थ्री ओ प्लस होता है ना, अरे मेरे भाई कुछ नहीं, बस ये देखने का, पानी मिलाने का, ए एम आर मतलब एंटी मार्किनिकॉफ रूल अप्लाई करना है। किसके लिए, यहाँ पे लिखा है मैंने हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। ये इसमें से कुछ भी दिख गया ना तुमको, इसमें से कुछ भी दिख गया ना तुमको, बी टू एच सिक्स दिख गया in presence of T H F. मैं दूसरा मार्कर लेके दिखा देता हूँ ताकि व्हाइट में मिक्स ना हो जाए। देख लो यहाँ पे, बस अपना दिमाग चलाना कि कहीं पर अगर ऐसा दिखाई दे दिया आपको कि भाई बी टू एच सिक्स बोला है टी एच एफ के प्रेजेंस में एंड एच टू ओ टू बोला है ओ एच के प्रेजेंस में, तब अपना दिमाग चलाना कि यही रिएक्शन होने वाला है जो मैंने आपको बताया। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत हो रही है कहीं पर भी किसी को भी? सर आगे क्या होने वाला है? अरे आगे तो देख बच्चे, आगे तो मजा आने वाला है भाई, कहर मचने वाले हैं। नंबर फोर वाला रिएक्शन है reduction of, reduction of carbonyl carbon, reduction of carbonyl group या कार्बोनिल कार्बन ले लो, ठीक है, कोई भी कार्बोनिल कार्बन लिया आपने, उसका रिडक्शन होने वाला है। कौन सा लेने वाला हूं सर मैं, कौन सा लेने वाला हूं? इधर एक बच्चे, तो पहला मैं लेने वाला हूं अल्डिहाइड। अल्डिहाइड, अगर मैं अल्डिहाइड या कीटोन ले लूं, स्लैश कीटोन भी दिखा रहा हूं, अल्डिहाइड या कीटोन ले लूं, मतलब कि C double bond O confirm रहेगा, आगे आर है एच है, ये आर भी हो सकता है। इसमें मान के चलो कि आपने एच टू मिला दिया निकल के प्रेजेंस में, क्या आपको नहीं लग रहा है कि ये एक एच यहां जाएगा, दूसरा एच यहां जाएगा, ये बन जाएगा अल्कोहल? चेक कर बच्चे, चेक कर, ये बन गया प्राइमरी अल्कोहल। बोलो कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, मजा आया क्या सर? इसके बाद क्या होगा? अगर मैंने कीटोन ले लिया होता, अगर मैंने कीटोन ले लिया होता, अगर मैंने कीटोन ले लिया होता, ठीक है, और यहां पे ले लिया मैंने निकल, तो भाई क्या बन जाएगा यहाँ पे? बड़ा प्यारा सा आंसर बन जाएगा, बड़ा प्यारा सा आंसर बन जाएगा, ये बन जाएगा सेकेंडरी अल्कोहल। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत हो रही है? अरे किसी को कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट है? बोल भी दो, बोल भी दो, बोल भी दो। अरे कोई डाउट है तो बोलना मेरे बच्चे, इतना क्या तकलीफ में है, बोल कोई डाउट है तो। आगे देख जरा, अब क्या आने वाला है सर इसके अंदर अल्डिहाइड कीटोन के बाद?
अगर मैंने कार्बोक्सिलिक एसिड लिया, इसके अंदर ये भी ध्यान देना कि निकल के अलावा आप और क्या ले सकते हो, निकल के अलावा आपके पास और क्या पॉसिबिलिटी है, तो निकल के अलावा आपके पास पॉसिबिलिटी क्या है, लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड भी लिया जा सकता है, लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड भी लिया जा सकता है। सर कैसे, कैसे लिया जा सकता है सर? ये देखो जरा, लिथियम मैं यहां पे लिख रहा हूं नोट करके, नोट करके लिख रहा हूं कि आपने जो रिडक्शन होता है, फॉर रिडक्शन क्या ले सकते हैं, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। अगर ये कहीं पर दिख गया तो भी वैलिड है, बट फर्क इतना कि सर फिर हम लेते क्यों नहीं है, क्योंकि ये जो बंदा होता है ना lithium aluminium hydride, lithium aluminium hydride is expensive होता है। क्या होता है? एक्सपेंसिव होता है and reduce only carbonyl carbon. ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है, ओनली कार्बोनिल कार्बन, मतलब ये भाई साहब सिर्फ और सिर्फ सी डबल बॉन्ड ओ के ऊपर ही अटैक करेंगे, कभी ये डबल बॉन्ड वाले के ऊपर अटैक नहीं करेंगे, कभी वो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के ऊपर अटैक नहीं करेंगे। ध्यान देना, ऐसा कभी नहीं होगा कि आपके पास कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड आ गया और वहां पे अटैक कर दिया, ऐसा नहीं होगा। इसके अंदर ऐसा हो सकता है, मैं एग्जांपल दिखाऊंगा आपको एंड में, बट जरा देख लो कैसे। जैसे कि अब मैंने दूसरा ले लिया यहां पर, ये मेरा अल्डिहाइड हो गया, दूसरा मैंने ले लिया यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड, ध्यान देना यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड। अब कार्बोक्सिलिक एसिड से क्या करेंगे बोलो, तो हमने ले लिया R C double bond O O H, यहां पे ले लिया hydrogen in presence of lithium aluminium hydride. क्या ये बात समझ में आई? बिल्कुल आ गई सर समझ में। अब हम क्या करेंगे, ये वाला H इसके पास जाएगा, यहां से पानी को बाहर निकाल दिया और उसके बाद बचा हुआ H जाएगा इसके पास, इसको पूरा करेगा तो बन जाएगा R C H two O H. अब देखो H कितना है, H यहाँ पे दो यूज हुआ, यहाँ पर भी दो यूज हुआ, चार हुआ, चार से मल्टीप्लाई करो, ये क्या बन गया सर, प्राइमरी अल्कोहल बन गया। सर लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ही लेना है, कुछ और मेथड नहीं है। एक मेथड और है, एक मेथड और है, और उस मेथड को हम क्या बोलते हैं बोलो जरा, उस मेथड को हम क्या बोलने वाले हैं कि भाई अगर हम ऐसा कर दें कि इस एसिड को अगर हम क्या बना दें, एस्टर बना दें, क्या बना दें, एस्टर बना दें, भाई मजा आ जाएगा, गारंटी दे रहा हूं मजा आ जाएगा एकदम। देखो यहाँ पे कैसे, ये ये हमारा ये हमारा मेथड हो गया, लेकिन आपको पता है कि लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड क्या होता है बच्चे, एक्सपेंसिव होता है, तो अपना खर्चा बचाने के लिए, अरे अपना पैसा बचाने के लिए मैं क्या करूंगा, मेथड ढूंढूंगा दूसरा, दूसरा मेथड ढूंढूंगा। देखो क्या करने वाला हूं मैं, एस्टर बनाऊंगा पहले मैं, अल्टरनेट मेथड समझ लो। तो हमने क्या किया, हमने ले लिया कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड में हमने अल्कोहल मिला दिया। ओ माय गॉड, ये क्या हुआ सर, तो अल्कोहल जब मिलाएंगे तो बाय डिफॉल्ट ये एस्टर बन जाएगा। क्या बन जाएगा, एस्टर। यहां से H, यहां से OH, ये पानी बाहर चला गया और ये भाई साहब हमारे बन जाएंगे एस्टर, जो कि ऐसे दिखेंगे R C double bond O R, और यहां से एच टू ओ बाहर। अच्छा ये ईस्टर को नीचे लेकर आ जाओ, ये ईस्टर को नीचे लेकर आ जाओ भाई। अगर ये ईस्टर नीचे है देखो इस तरह से, तो अब हम इसके अंदर क्या मिलाएंगे जरा बोलो। इसके अंदर अब हम क्या मिलाने वाले हैं, तो हम बोलेंगे एच टू मिला देंगे इन प्रेजेंस ऑफ निकल। मतलब मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि ईस्टर में हम एन टू मिला सकते हैं डायरेक्ट। तो हमारा जो आंसर है यहाँ से एक बन गया अल्कोहल और यहाँ पे अटैक करके बन जाएगा अल्कोहल, ठीक है। तो हमारा प्यारा सा आंसर बन जाएगा R C H two O H plus R dash O H. देखो आपने क्या स्टार्टिंग में लिया था, ये अल्कोहल लिया था, ये अल्कोहल देखो आपका बाहर चला गया। उसके अलावा आपके पास एक प्राइमरी अल्कोहल बचा जो कि आपका आंसर है। बोलो समझ में आया, बोलो समझ में आया। अब यहाँ पे मजा आने वाली है, यस बोलो। अब यहाँ पे मजा आने वाला है कि भाई एक्चुअल में लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड कैसे वर्क करता है। ध्यान दे बच्चे यहाँ पे। तो जनरली क्या होता है कि अगर मैंने कुछ ऐसा कंपाउंड ले लिया C H three C H double bond C H C H two C E double bond O H, और इसमें मैं दो चीज मिला रहा हूं, ये मैंने इस तरह से मिला दिया, एक में मिला रहा हूं H two in presence of nickel, एक में मिला रहा हूं मैं लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड, दोनों में रिडक्शन ही कर रहा हूं मैं, तो दोनों का आंसर अलग अलग बनेगा। यही खासियत है, एंट्रेंस में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, कई बार पूछा गया है इसके ऊपर क्वेश्चन, ध्यान देना यहाँ पे, कई बार पूछा बच्चे। एमडी गेमर ध्यान दो यहाँ पे, कैसे करेंगे सर इसको। ये निकल वाला जो बंदा है ना, पहले वो इसको अटैक करेगा, फिर जाके वो इसके ऊपर अटैक करेगा। मतलब यहां पे जो आंसर बनेगा वो बन जाएगा C H three C H two C H two C H two फिर C H two O H, मतलब एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, डबल बॉन्ड गायब होगा, फिर अल्डिहाइड का अल्कोहल बनेगा। लेकिन ये भाई साहब क्या बोलेंगे, डबल बॉन्ड के ऊपर उनको इंटरेस्ट ही नहीं है, इनको इंटरेस्ट ही नहीं है। मैंने पीछे लिखाया था कि ये भाई साहब का काम क्या होता है, ये भाई साहब का काम है सिर्फ कार्बन कार्बन के ऊपर अटैक करना, इसलिए इनका आंसर ऐसे आएगा। बोलो समझ में आया दोनों में डिफरेंसेस? क्या ये बात अब समझ में आ गई? अब समझ में आ गई? अब समझ में आ गई? बोलो कोई दिक्कत है? हाँ, निकल के यहाँ पे पैलेडियम, प्लेटिनम, इस तरह से चीजें भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई कंफ्यूजन नहीं। चेक कर बच्चे, मजा आया कि नहीं आया? ऐसा लगा ओ हो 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 क्या बात है, हम आ चुके हैं इस चैप्टर के मतलब अल्कोहल के लास्ट टू लास्ट प्रिपरेशन की तरफ। सर वो कौन सा प्रिपरेशन है? लास्ट प्रिपरेशन है नंबर फाइव वाला, जिसको हम बोलने वाले हैं by using Grignard reagent, by using Grignard reagent, by using Grignard reagent. अब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का मैं एक रिएक्शन दिखाऊंगा, लेकिन उसके बेस पे मैं क्या करूंगा, पूरा इंफॉर्मेशन सेट कर दूंगा। देखो अगर मेरे पास अल्डिहाइड हो या कीटोन हो या जो भी हो, इस तरह से मैं लूंगा उसको, इसमें मैं ग्रिग्नार्ड मिलाऊंगा जो कि डैश के फॉर्म में रहेगा, आर एम जी एक्स के रूप में रहेगा। कंडीशन पे नो डाउट ड्राई ईथर लेना है अपने को। और जो एम जी एक्स होता है, जो एम जी एक्स होता है, ये एम जी एक्स जो है ना आपका ओ के पास अटैक करेगा, मतलब यस बोलो। एमजीएक्स की दास्तान सबको पता है, एमजीएक्स की दास्तान सबको पता है। बोलो क्या है यहाँ पे? बेवफाई का आलम है भाई। एमजी ने क्या किया, आर के साथ बॉन्ड बनाया, फिर उसने क्या किया, आर को तोड़ दिया, ले मैं तुझे तोड़ देता हूं, ले मैं तुझे छोड़ देता हूं, और वहां से छोड़ के किसके पास चला गया, ओ के पास चला गया। किसकी तलाश में, किसकी तलाश में, किसकी तलाश में भाई, माइनस की तलाश में। और इसलिए यहां पे आंसर बना दिया आर सी ओ, ओ से जुड़ गया एम जी एक्स, और यहां पे एच वैसे का वैसे, नीचे वाला आर आ जाएगा इस तरह से। बोलो ये बात समझ में आई? ये अपने आप में एक कॉम्प्लेक्स बन गया, और इसके अंदर मैंने जैसे ही पानी मिलाया, जैसे ही मैंने पानी मिलाया, बस आगे क्या है, आगे क्या है यार, ये देखो जरा, यहां से एम जी एक्स, यहां से ओ एच उड़ गया, टाटा बाय बाय हो गया। तो सर आंसर क्या बन जाएगा, R C H R dash, आगे आ जाएगा ओ एच, यहां से एम जी एक्स और O H, tata bye bye हो गया। बोलो मजा आया, बोलो मजा आया, यस बोलो, यस बोलो। अरे भाई इस ओ को कोई बता दो, बेवफा से दिल लगाया है तो दिल तो टूटना ही था। वही हुआ इस ओ के साथ में कि भाई एमजी से अगर तूने बॉन्ड बनाया तो तेरा बॉन्ड टूटना ही था। क्या बोलती पब्लिक यहाँ पे, मजा आया कि नहीं आया? यस। तो भाई यहां पर तुम्हारे लिए गाना चल रहा है, वो बेचारा कोने में बैठ के गाना गाता होगा कहीं पे, तुम तो बड़े चालाक हो दिल, कुछ याद आया ऐसा गाना सुना कहीं पे? यस, बस ये ओ के लिए निकला था गाना। यहां पर हम बोलने वाले हैं कि अगर हमने आर की जगह पे एच ले लिया, अगर मैंने आर की जगह पे क्या ले लिया बच्चे, एच ले लिया, मतलब सर अगर मैंने प्रॉपर फॉर्मल्डिहाइड ले लिया, ध्यान से सुन लो जरा, और उसमें अगर मैं ग्रिग्नार्ड को मिलाऊंगा ना तो हमारे पास जो आंसर बनेगा ना वो प्राइमरी अल्कोहल बन जाएगा। और अगर मैं अल्डिहाइड ले लूं, अगर मैं क्या ले लूं, अल्डिहाइड ले लूं, लेकिन that aldehyde will be other than formaldehyde, that aldehyde will be other than formaldehyde, तब क्या बनेगा, इसके अंदर अगर मैंने ग्रिग्नार्ड मिला दिया तो भाई ये बन जाएगा सेकेंडरी अल्कोहल। ये अपने को सब याद कर लेना है अच्छे से, ठीक है। और तीसरा अगर मैंने कीटोन ले लिया, क्योंकि इसके अभी मैं कीटोन भी लेके कर सकता हूं, तब मुझे ये बंदा देगा टर्शरी अल्कोहल। क्या ये बात बड़े अच्छे तरीके से दिमाग की नसों में एब्जॉर्ब हो गया? यस बोलो, मजा आया कि नहीं आया? मजा आया कि नहीं आया भाई? ओ की दास्तान पे हंसी आ रही तुम लोग को? यस। तुम तो धोखेबाज हो, वादा करके भूल जाते हो। भाई यही हुआ इसके साथ में, ओ के साथ में यही हुआ, बेचारा ओ अकेला पड़ गया एकदम। नहीं चलिए मजा आ गया। तो इस तरह से अल्कोहल का जो पूरा प्रिपरेशन था वाइंड अप, खत्म।
बोलो एकदम बढ़िया लगा। यस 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 यस, क्या बात है, क्या बात है। यस सर, बोर्ड के लिए भी ये कम में सेकेंडरी ये, ये काम में है ना बच्चे, बिल्कुल है यार, बिल्कुल है, बिल्कुल है, टेंशन क्यों ले रहे हो, बिल्कुल है। अब आते हैं फिजिकल प्रॉपर्टी। फिजिकल प्रॉपर्टी सिर्फ समझना है क्या है ये, सिर्फ समझना है, सिर्फ समझना है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, कोई डाउट? सर अल्कोहल में मार्किनों कैसे आ गया? बच्ची सीटी पढ़ रहा है, तू तो सीटी पढ़ रहा है, रूल बताया जा रहा है उसको फॉलो करते रहो। ये आ गया आपके लिए फिजिकल प्रॉपर्टीज, कोई ऐसा स्पेसिफिक नहीं है, नो डाउट। ये सब करने के बाद टेक्स्ट बुक रीड करें तो आपको काफ़ी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। बस ये ध्यान देना कि यहाँ पे आपको मिलता है एक इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन। ये बड़ा अच्छा क्या दिखाएगा बच्चे, इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन दिखाएगा, स्ट्रॉन्ग इंटर स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन होते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आर ओ एच जो है किसी और अल्कोहल से अटैच हो सकता है, दिखाई दे रहा है ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग, और इसीलिए इनके बीच का जो बॉन्डिंग है वो मजबूत होता है। दूसरा हम बोल सकते हैं कि ये पोलारिटी भी दिखाते हैं बाय डिफॉल्ट, ये पोलारिटी भी दिखाते हैं, तो आप पोलारिटी वाला भी लॉजिक इसमें दे सकते हो कि इनका बॉन्ड स्ट्रांग होने का एक ये भी रीजन है कि ये क्या दिखाते हैं, पोलारिटी भी दिखाते हैं। क्या दिखाते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड तो दिखाते हैं लेकिन साथ में पोलारिटी भी दिखाते हैं। अगर आप ओ एच को अच्छे से देखेंगे तो एच जो है पार्शियल प्लस है, ओ पार्शियल नेगेटिव है, इसलिए ये पोलारिटी के अंदर भी माने जाते हैं। उसके बाद आता है आपके लिए दूसरा पॉइंट, इसको हम बोलेंगे बॉइलिंग पॉइंट। बॉइलिंग पॉइंट जो है सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड से ये ज़्यादा होता है, बस कार्बोक्सिलिक एसिड को छोड़ के। कार्बोक्सिलिक एसिड का बॉइलिंग पॉइंट जो है ना बच्चे सबसे ज़्यादा होता है भाई। कार्बोक्सिलिक एसिड का जो बॉइलिंग पॉइंट है ना अलग लेवल का होता है, अलग लेवल का है एकदम ज़्यादा, क्योंकि वहां पे पोलैरिटी और साथ में बोल सकते हो कि जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है दोनों पाई जाती है। लेकिन यहाँ पर आपको मेजरली मिलती है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, OH की बॉन्डिंग है ना, इसको बोलते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। बॉइलिंग पॉइंट में हम ये बोल सकते हैं कि अल्कोहल का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो ज़्यादा होता है। इनफैक्ट इसके पहले मैं लिखता हूँ कार्बोक्सिलिक एसिड, तो बस आपको ये समझेगा कि भाई इससे बड़ा एक ही बंदा है कार्बोक्सिलिक एसिड, बाकी सब इससे छोटे रहेंगे, चाहे वो ईथर रहे, चाहे वो अल्डिहाइड कीटोन, चाहे जो भी रहे, ठीक है। इस तरह से कोई दिक्कत, ये ध्यान देना अपने दिमाग में सेट कर लेना। दूसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि मॉलिक्यूलर मास जब बढ़ता है, जब जब मॉलिक्यूलर मास बढ़ा है इस धरती पे, तब तब बॉइलिंग पॉइंट बढ़ा है। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? ये सब बड़े बेसिक बेसिक पॉइंट है यार, ये सब की जरूरत नहीं है फिलहाल आपके लिए। उसके बाद आप बोल सकते हो सॉलिबिलिटी, पॉइंट नंबर थर्ड के बारे में बात करेंगे। सॉलिबिलिटी, सॉलिबिलिटी के बारे में बोलना है कि भाई lower alcohols are good, lower alcohol जो होते हैं, लोअर अल्कोहल जो होते हैं ये क्या दिखाते हैं, बड़ी अच्छी सॉलिबिलिटी दिखाते हैं। They shows good solubility in water. क्यों भाई? Due to, due to hydrogen bond, क्योंकि इनके पास वो कैपेसिटी होती है एच बॉन्डिंग बनाने की। बोलो मजा आ गया एकदम, कोई दिक्कत है? ऐसा होगा ना, एक मिनट जरा मैं गड़बड़ कर दिया क्या? अरे यार सही बोला बच्चे ने, मैंने उल्टा लिख दिया यहाँ पे, कार्बोक्सिलिक एसिड यहाँ पे लिखने के चक्कर में मैं उल्टा कर दिया, एक मिनट इसको दोबारा लिख देता हूँ मैं। यहाँ पर आएगा कार्बोक्सिलिक एसिड, ये सबसे ज़्यादा होगा, फिर आएगा अल्कोहल, उसके बाद बाकी लोग आएंगे ईथर, अल्डिहाइड, जो भी आप लेने वाले हो, ठीक है। चलो अब सही है, देख लो बच्चे, greater than less than, greater than less than, greater than less than, बोलो मजा आया? यस। अब कोई दिक्कत है? अरे अब कोई दिक्कत है? बोलो मजा आया कि नहीं आया? यस, क्या बात है भाई, क्या बात है, क्या बात है, मजा आ गया सर, एकदम मजा आ गया। बॉइलिंग पॉइंट खत्म हो गया हमारा। इसी तरह से आप जो है कि अब शुरू करने वाले हो एक नया कंसेप्ट। क्या है सर? देखो यहाँ पे जनरली क्या होता है कि अगर आपके पास अल्कोहल है, ठीक है, अगर आपके पास क्या है, अल्कोहल है, तो उसका जो केमिकल रिएक्शन होता है ना, केमिकल रिएक्शन, उसके बारे में हम बात करते हैं। केमिकल रिएक्शन ऑफ अल्कोहल, ध्यान देना बच्चे, केमिकल रिएक्शन ऑफ अल्कोहल। देखो केमिकल रिएक्शन में क्या होता है, एक होता है लैबोरेटरी टेस्ट, अब ये सब बस समझ के लेना है। लैबोरेटरी टेस्ट में नो लिटमस टेस्ट, पहली बात लिटमस टेस्ट आता ही नहीं इसके अंदर, तो लिटमस टेस्ट में कोई कोई नेचर नहीं मिला। दूसरा, not no reaction with, no reaction with base, no reaction with base, बस ये ध्यान देना कि अल्कोहल किसी भी बेस के साथ में रिएक्शन नहीं करता है। तीसरा, रिएक्शन विथ एक्टिव मेटल, जी हाँ ये वैलिड है, रिएक्शन विथ एक्टिव मेटल, ये जो है active reaction with active metal, ये जो एक्टिव मेटल होते हैं ना उनसे रिएक्शन करता है, कोई दिक्कत नहीं होती, एक्टिव मेटल से रिएक्शन करने में ये बड़े आगे होते हैं। तो सर क्या होने वाला है इसके अंदर? कुछ नहीं होने वाला। यहाँ पे अल्कोहल ले लिया, जी हाँ, क्या मिला दिया उसके अंदर? सोडियम मिला दिया, जी हाँ। जब हम अल्कोहल में सोडियम मिलाएंगे ना भाई, बिस्किट देखा है आप लोगों ने? बिस्किट, अरे बिस्किट देखा है? यस, कौन सी सर, कौन सी? अरे जो खाते हैं उस बिस्किट को जब हम पानी में डालते हैं ना, कभी देखना आप बिस्किट लेना और एक पानी में डाल देना, सीधा पानी में डाल देना, सीधा पानी में डाल देना, तो आप क्या ऑब्जर्व करेंगे? आप ऑब्जर्व करेंगे कि यार बिस्किट में बुलबुले निकल रहे हैं। बिल्कुल वैसा ही बुलबुला जो है यहां पर मिलता है आपको, क्योंकि जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है वो बड़ी तेजी से यहाँ पे टूटती है, तो ये बंदा जो है ना H2 बन के निकल जाता है। क्या बन के निकल जाता है? H2। और जब ये H2 बन के निकलेगा तो उसकी जगह पे ये Na आ जाएगा। H2 है तो मैंने दो से मल्टीप्लाई कर दिया, तो मेरा जो प्यारा सा आंसर बन जाता है वो इस तरह से बन जाएगा। ये भाई साहब को हम बोलते हैं सोडियम अल्कोक्साइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सोडियम अल्कोक्साइड बोलते हैं। इस रिएक्शन से हमको ये पता चलता है कि अल्कोहल कहीं ना कहीं थोड़ा ही है, थोड़ा ही है, थोड़ा ही है, लेकिन एसिडिक है। ये इससे क्या पता चला? Alcohol is acidic in nature. इस रिएक्शन से क्या पता चला कि alcohol is acidic in nature. कई बार एग्जाम में आया हुआ कि अल्कोहल एसिडिक नेचर का है, ये किस रिएक्शन से पता चला, तो ये दिखाने का एग्जाम में, एग्जाम में टिकमा किसको करने का। बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई डाउट? बोलो मजा आया?
एंटी मार्कोनिकॉफ रूल सभी अल्किन के लिए बच्चे, ये सभी अल्किन के लिए है, लेकिन हाइड्रोबोरेशन के लिए है। हाइड्रोबोरेशन के लिए ध्यान देना। सर एक्टिव मेटल में कौन आएगा? सोडियम, सोडियम, जिंक, एल्यूमिनियम, ये तीन जनरली आप यूज करते हो, ठीक है। पोटेशियम तो वही दिखाएगा, कोई मतलब नहीं है, पोटेशियम तो वही दिखाने वाला है, वन प्लस ही दिखाएगा, कोई मतलब नहीं है, ठीक है, ये ध्यान देना। कोई दिक्कत हो रही है? अब आते हैं कि भाई अल्कोहल जो है क्या एसिडिक नेचर दिखाता है? एसिडिक नेचर ऑफ अल्कोहल है क्या? तो जनरली हम मानते हैं कि अल्कोहल जो है ना बच्चे एसिडिक नेचर नहीं दिखाता है। यही रीजन है कि जब हम अल्कोहल को पानी के साथ में रिएक्ट कराते हैं तो हम ऐसा मानते हैं कि भाई ये जो H है ना वो टूट के यहाँ जाएगा और अल्कोहल हमारा बन जाएगा इस तरह से, ये दिखाई दे रहा है, ऐसा बन जाएगा। बट रियलिटी में ये जो बंदा बनता है ना वो अनस्टेबल होता है। क्यों अनस्टेबल होता है? क्योंकि ये अल्कोक्साइड बन गया। अगर यही बेंजीन होता तो ये स्टेबल बन जाता। क्यों? क्योंकि रेजोनेंस इफेक्ट मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? रेजोनेंस इफेक्ट मिल जाएगा। बोलो समझ में आया? रेजोनेंस इफेक्ट बन जाएगा। इसी वजह से, इसी वजह से H two gas large amount में बनता है क्या सर? लार्ज अमाउंट मतलब बच्चे ये जो अल्कोहल जितना अमाउंट मिलेगा उतना एच टू गैस निकलेगा, ठीक है, जितना आप लेंगे उतना अमाउंट में बनेगा। कोई दिक्कत है? टू एन आएगा ना? हाँ ना बच्चे, ये तो मैं बैलेंसिंग नहीं कर रहा हूँ, ये तो आपको करना है, ठीक है। कोई दिक्कत? ये अनस्टेबल है, इसकी वजह से हम बोलेंगे कि एसिडिक नेचर बहुत सही यहाँ पर अल्कोहल की नहीं मिलती है। तो ये कंटेंट यहाँ पे कंप्लीट हुआ। अब क्या होने वाला है? अब क्या होने वाला है? अब चलने वाला है प्रॉपर केमिकल रिएक्शन, बौछार वाला एकदम, अंगार वाला एकदम। मतलब सर अल्कोहल में कुछ मिलाना है? जी हाँ। अब यहां से हम अल्कोहल में कुछ मिलाएंगे। यस, कोई दिक्कत? कहीं पर कोई डाउट है? नहीं सर। कौन सा लेने वाले अब इसके बाद हम? तो हम लेने वाले हैं रिएक्शन विथ, देख लो यहां पे, यहां पे स्टार्ट करते हैं केमिकल रिएक्शन। केमिकल रिएक्शन यहां से चालू हो रहा है। जैसे कि फर्स्ट मैंने ले लिया एक्शन विथ एच एक्स। अब यह हेलोजन डेरिवेटिव में भी आया था, तो समझो यहां पे तो फुल टाइम पास ही है पूरा। एक्शन ऑफ एच एक्स मतलब सर, मतलब ये कि अगर मेरे पास अल्कोहल है और मैंने इसमें एच एक्स मिला दिया, अब मैं यहाँ पे बहुत सारा रिप्लिकेट, रिप्लिकेट नहीं करूंगा कि एच एक्स जगह पे आप एच आई लो, एच बी आर लो, एच, एच सी एल लो, ये आपको सेम टू सेम वही करना है जो आपने पहले किया था, ठीक है, वही करना जो आपने पहले किया था। तो यहाँ पे आंसर क्या बन जाएगा? आर एक्स बन जाएगा और यहाँ पे पानी बाहर चला गया। बोलो समझ में आया? अब यहाँ पर जैसा अल्काइल लेंगे आपको वैसा क्या होगा, अटैचमेंट मिलेगा। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि अगर आपने एच सी एल लिया तो कंडीशन पे हमको लेना पड़ता है एनहाइड्रस जिंक क्लोराइड, जिसके मिक्सचर को हम बोलते हैं लुकास रिएजेंट। ये अपने दिमाग में सेट कर लेना, जिसके मिक्सचर को हम बोलते हैं लुकास रिएजेंट। और ये जो है ना प्राइमरी में बहुत जल्दी होता है, सॉरी उल्टा हो गया, प्राइमरी में बहुत लेट होता है क्योंकि प्राइमरी बहुत ही ज़्यादा कम रिएक्शन दिखाता है। तो टर्शरी में बहुत तेज़ी से होगा, सेकेंडरी में और प्राइमरी अल्कोहल में सबसे कम होगा। इसका मतलब प्राइमरी में कैटलिस्ट आने वाला है, ठीक है। दूसरा जो एच बी आर है उसके लिए हम यूज़ करते हैं कंडीशन में एच टू एस ओ फोर और एन ए टू बी आर. क्या बोलेंगे?
H two S O four plus N A B R, इस चीज़ को हम क्या करेंगे बच्चे, कैटलिस्ट में डालते हैं, ठीक है। ये अपने दिमाग में सेट करके चलना। एच आई के लिए भी आप ले सकते हो, पर कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। कोई दिक्कत है यहाँ तक, कोई डाउट है बोलो। अब क्या करेंगे, ये हमारा बन गया एच एक्स वाला कॉन्सेप्ट क्लियर है। सर दूसरा कौन सा लेने वाले हैं, दूसरा लेंगे P C L three, P C L five, S O C L two, वो सब आने वाला है। तो नंबर सेकंड पकड़ लो पी एक्स थ्री। ज़्यादा तामझाम नहीं करना है, बस समझ के लेना है कि अल्कोहल में जब हम पी सी एल थ्री मिलाते हैं तो पैटर्न क्या है। यहाँ से ओ एच जाएगा बाहर, आंसर बन जाएगा आर सी एल। अब सी एल यहाँ पे तीन है, यहाँ पे एक है, तो तीन से मल्टीप्लाई, इसको भी तीन से मल्टीप्लाई, हमारा आंसर बन जाएगा H three P O three. इसका नाम है अल्काइल क्लोराइड। बोलो समझ में आया, इसका नाम है alkyl chloride. Yes sir, scooty सीख लिया क्या आपने? अरे भाई उड़ा रहा हूँ इस समय तो, स्कूटी अब धीरे धीरे आने लगी है। कल मैं अपने एरिया में थोड़ा सा राउंड मारा था, मजा आ गया था एकदम, ठीक है। बट अभी भी बोलते ना, बड़ी गाड़ी देख के थोड़ी सी जान हलक में आ जाती है। अगर मेरे पीछे बड़ी गाड़ी है, मेरे आगे बड़ी गाड़ी, तो मेरी जान हलक में आ जाती है। जाने क्या होगा रामा रे, ऐसा फील आने लगता है मुझे। समझ में आ रहा है? चलो ये है अल्कोहल, इसमें मिला दिया मैंने पी सी एल फाइव। अब क्या होगा, यहाँ से O H tata bye bye, C L इसकी जगह पे आ गया। अब यहाँ पे आ जाएगा आर सी एल, आगे क्या आएगा सर? अच्छा जब ये निकल जाएगा तो सी एल यहाँ पे आ गया, और सी एल पाँच है तो पाँच से मल्टीप्लाई भी कर दो, आर भी पाँच हो गया, पाँच से यहाँ भी मल्टीप्लाई कर दो। सर आंसर क्या बन जाएगा? आंसर बन जाएगा एच सी एल और यहाँ पे P O C L three बाहर। बोलो समझ में आ रहा है? आंसर क्या बन जाएगा बच्चे? आंसर बन जाएगा एच सी एल। अच्छा मैंने पाँच से मल्टीप्लाई कर दिया क्या? एक मिनट जरा, जल्दबाजी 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 आपको डुबा देगी, डुबा देगी। वापस से देख बच्चे, R O H plus P C L five है, तो आपको पहले यहाँ से तोड़ना है, सी एल यहाँ आएगा no doubt, R C L बन जाएगा, लेकिन अब यहाँ पे चार सी एल बचा तो एक एच और एक सी एल जाएंगे, ठीक है, एच सी एल बन जाएगा, और जो बचा हुआ पार्ट है उसको हम बोलेंगे पी ओ सी एल थ्री। अब चेक कर बच्चे, अब चेक कर जरा, मजा आया कि नहीं आया बोलो, मजा आया कि नहीं आया बोलो, धमाल हुआ? ये सब हेलोजन डेरिवेटिव में था, बिल्कुल यार वही तो बोल रहा हूं। यस बोलो समझ में आया? ये सब के सब हेलोजन डेरिवेटिव से रिपीट किया गया है, रिपीट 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 रिपीट, वही चल रहा है इस समय। कोई दिक्कत? अब क्या आने वाला है सर? अब आने वाला है एस्ट्रिफिकेशन। एस्ट्रिफिकेशन क्या होता है भाई? एस्ट्रिफिकेशन दो तरह का है। पहला लेने वाला हूं मैं एसाइल क्लोराइड, ठीक है, तीन तरह का मैं बोलूंगा। तो अगर मेरे पास एसाइल क्लोराइड पहले से इस तरह से अटैच है और इसमें मैंने अल्कोहल ले लिया इस तरह से, तो बाय डिफॉल्ट यहाँ से एच सी एल बाहर जाएगा और जो आंसर बनेगा वो एस्टर बन जाएगा। देख लो जरा अच्छे से, देख ले बच्चे, कोई डाउट है तो बोल दो, कोई कंफ्यूजन है तो बोल दो। इंपॉर्टेंट क्या है सर हमारे लिए? इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे हम पायरिडीन कंडीशन में ले सकते हैं। क्या ले सकते हैं कंडीशन में? पायरिडीन, क्योंकि एच सी एल एक अच्छा एसिड माना जाता है, तो कंडीशन में क्या ले लिया? पायरिडीन ले लिया। दूसरा मैं लेने वाला हूँ आपके लिए, दूसरा जो मैं लेने वाला हूँ वो मैं लेने वाला हूँ एसिड एनहाइड्राइड।
मैं लेने वाला हूँ एसिड एनहाइड्राइड, कार्बोक्सिलिक एसिड भी लेने वाला हूँ बट वो लास्ट में ले लेते हैं। देखो यहाँ पे कैसे करेंगे, तो R C double bond O, फिर सी डबल बॉन्ड ओ, फिर आर, इसमें मिला दिया आर डैश ओ एच। बोलो क्या होने वाला है, ये एच यहाँ जाएगा, जब यहाँ जाएगा तो ये बन जाएगा R C O O R dash, ये आर डैश यहाँ पे आ जाएगा और ये जो दिख रहा है आपको बड़ा अच्छा सा कार्बोक्सिलिक एसिड बाहर चला जाएगा। दिखाई दिया, ये बन गया आपके लिए एस्ट्रिफिकेशन। और तीसरा जो लास्ट आपके लिए रहेगा कार्बोक्सिलिक एसिड। लास्ट क्यों किया सर आपने इसको, क्योंकि ये मैंने आपको पीछे सिखाया था, कार्बोक्सिलिक एसिड की मदद से एस्ट्रिफिकेशन पीछे कराया था मैंने कि अगर मेरे पास R C double bond O H है और इसमें अगर मैंने मिला दिया अल्कोहल, तो भाई ये बाय डिफॉल्ट एच प्लस के प्रेजेंस में, यहाँ पर भी डाल दो एच प्लस के प्रेजेंस में, यहाँ से एच यहाँ से ओ एच, पानी बाहर जाएगा, पानी बाहर जाएगा इस तरह से, और हमारे पास आंसर बन जाएगा R C double bond O R dash, पानी बाहर चला गया। इसको बोलेंगे एस्ट्रिफिकेशन। तीनों आंसर आपके सामने चमक रहा है। बोलो मजा आ गया, कोई दिक्कत है? अरे कोई डाउट है तो बोल भी दो यार, कोई डाउट है तो बोल भी दो। ऐसा लगा कि नहीं धमाल हो गया सर, मजा आ गया एकदम। यस, कोई दिक्कत, कोई डाउट, किसी को कोई कंफ्यूजन? बिल्कुल भी नहीं। हर एक चीज एकदम वेल प्रिपेयर्ड समझ में आ रही है, बढ़िया तरीके से आ रही है, मतलब लेवल क्या आ रही है एकदम, है कि नहीं? यस और नो, यस और नो, यस सर। एस्ट्रिफिकेशन यहां पे क्या हो गया भाई, tata bye bye, tata bye bye. अब प्रिपरेशन आपका खत्म होने वाला है, मतलब केमिकल रिएक्शन खत्म होने वाला है, बस दो तीन और बचे हैं, उसके बाद हम क्या करेंगे, डायरेक्टली एमसीक्यू लेने वाले हैं। तो बस पांच मिनट की बात है यार, पांच मिनट की बात है, है कि नहीं? चलेगा। अब हम लेने वाले ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल। देख बच्चे यहां पे, तो जो मैं लेने वाला हूं ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल, तो उसमें क्या होता है, ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल मतलब अगर मैंने प्राइमरी अल्कोहल ले लिया इस तरह से R C H two O H, इसका मैंने कर दिया ऑक्सीडेशन, प्राइमरी अल्कोहल है तो मैं पीसीसी ले लूंगा, मतलब प्यारा सा आंसर क्या बन जाएगा, यहाँ से, यहाँ से एच, यहाँ से ओ, पानी बाहर, और ये बन जाएगा R C H O. Check करो, सी एच ओ एच पानी बाहर, ये बन जाएगा आर सी एच ओ, यहाँ से एच टू ओ बाहर चला गया, इसका नाम हो जाएगा अल्डिहाइड। मतलब ऑक्सीडेशन में अल्डिहाइड बनता है, रिडक्शन में अल्डिहाइड से अल्कोहल बनता है। बोलो समझ में आया? तो ये पीसीसी बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए प्राइमरी अल्कोहल के लिए। अगर आप बोलेंगे सर सेकेंडरी अल्कोहल लिया तो, सेकेंडरी लिया तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा क्या लेने के लिए, मैं आपको सजेस्ट करूंगा क्या लेने के लिए, K two C R two O seven और dilute H two S O four लेने के लिए बोलूंगा, और यहाँ से एच ओ एच पानी बाहर जाएगा और ये बंदा बन जाएगा कीटोन। क्या बन जाएगा भाई, कीटोन बन जाएगा। यहाँ से पानी बाहर गया, आंसर बन जाएगा कीटोन। टर्शरी नहीं करता है क्योंकि टर्शरी में कार्बन के पास कोई हाइड्रोजन नहीं होता है। ये हो गया आपके लिए। अब यही ऑक्सीडेशन हम करेंगे, ऑक्सीडेशन यूजिंग कॉपर पाउडर। ध्यान से सुनना जरा, oxidation using Copper powder, last reaction आज का, आज के लिए लास्ट रिएक्शन, अल्कोहल खत्म हो जाएगा पूरी तरह से। तो हमने ले लिया R C H two O H. अगर मैंने इसमें सिर्फ इसको हीट करूंगा बच्चे, मैं सिर्फ इसको हीट करूंगा कॉपर के प्रेजेंस में लगभग 573 केल्विन के आसपास, तो यहाँ से H, यहाँ से H, H2 बाहर, आंसर बन जाएगा आर सी एच ओ। देखो ये H2 क्या हो गया भाई, बाहर चला गया, चलेगा। और उसके बाद यहाँ पर अगर मैंने ले लिया सेकेंडरी वाला बंदा कोई इस तरह से, इसको भी मैंने हीट किया सेम टेम्परेचर पे लगभग 573 केल्विन टेम्परेचर पे, तो भी क्या होगा, यहाँ से H, यहाँ से H, H2 बाहर, और बड़ा प्यारा सा आंसर बन जाएगा आपके लिए। आंसर बन जाएगा R C double bond O R, यहाँ से H2 बाहर। लेकिन तीसरा जो होगा ना बच्चे, उसमें H2 बाहर नहीं निकलता क्योंकि उसमें हाइड्रोजन है ही नहीं। तो तीसरे वाले में मैं एग्जाम्पल ले लेता हूँ कि अगर मेरे पास कुछ ऐसा एग्जाम्पल है टर्शरी टाइप का, देखो इस तरह से, और इसको मैं अगर मैं हीट करूँ कॉपर के प्रेजेंस में 573 केल्विन पे, तो बाई डिफॉल्ट आपको ही पता है क्या होने वाला है। देखो यहाँ से अल्फा से OH और यहाँ से H, पानी बाहर जाएगा और आंसर बन जाएगा C H three C H two, फिर यहाँ पे आ गया सी एच थ्री, मतलब नाम आ जाता है आपके लिए आइसोब्यूटिलीन। और इससे आपको एक चीज़ और समझ में आएगी कि अल्कोहल में, ध्यान देना ये इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ, अल्कोहल में अगर आप कभी भी हीट करेंगे in presence of concentrated sulphuric acid, दिमाग चला लो, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो आपको ना अल्कीन बनेगा। क्या बनेगा? अल्कीन बनेगा, स्पेशली जब टेम्परेचर 443 केल्विन के ऊपर आसपास रहेगा। बोले ये बात समझ में आई? ये शॉर्टकट में बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। अगर ये 413 हो गया तो ये क्या बन जाएगा? ईथर बन जाएगा, जो ईथर में सिखाऊंगा मैं। कोई दिक्कत, कोई डाउट किसी को भी? सर डाइल्यूट कॉन्सेंट्रेशन में क्या फर्क है? देख बच्चे यहाँ पे अगर डाइल्यूट की बात करेंगे तो आप इसका मतलब पानी मिला रहे हो ऐसा फील होगा। कॉन्सेंट्रेटेड का मतलब है पानी निकालने के लिए यूज किया जा रहा है, तो कॉन्सेंट्रेटेड है मतलब पानी निकालने के लिए यूज हो रहा है। बोलो ये बात समझ में आ गई? कोई दिक्कत है, कोई डाउट है किसी को भी कहीं पर भी? सर कोई डाउट नहीं है। तो अब हम जरा ले लेते हैं इसके एमसीक्यू की बात करेंगे, ठीक है। एमसीक्यू की बात करने वाले हैं। क्या आप तैयार हैं? क्या आप तैयार हैं? एक बार मैं फिर से बता दूं बच्चे कि यहां पर हम EKLAVYA BATCH में सारे सिनॉप्सिस तो करवा रहे हैं, एमसीक्यू भी ट्राई कर रहे हैं करने के लिए बेस्ट टू बेस्ट, लेकिन उसके अलावा हमारी एक पेड बैच भी है जिसका नाम है टॉपर प्रीमियम और टॉपर प्रो। तो toppers premium, toppers premium batch भी हमारे पास है जिसका इस समय ऑफर चल रहा है, फाइव थाउजेंड रुपीज का प्राइस है, जिसको इस समय हम दे रहे हैं टू फोर डबल नाइन के अमाउंट में। और वैसे ही हमारे पास है टॉपर्स प्रो, TOPPER'S PRO BATCH है जो अगेन आपके लिए एक्चुअल प्राइस है थ्री थाउजेंड रुपीज, लेकिन इस समय डिस्काउंटेड रेट में मिल रहा है वन फोर डबल नाइन में। और ये सर कब तक रहने वाला है, ये आप ले सकते हैं आराम से, पाँच दिसंबर से चालू होने जा रहा है। स्टार्ट्स फ्रॉम पाँच दिसंबर, यहां पर लिख देता हूं मैं, स्टार्ट्स फ्रॉम, बहुत से लोगों को नहीं पता होगा उनके लिए बता दूं कि ये जो बैच है वो स्टार्ट हो रही है, स्टार्ट्स फ्रॉम फिफ्थ दिसंबर। और दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज है, कहां पे होगा सर, तो ये होने वाला है all about chemistry, all about chemistry इस ऐप के ऊपर होने वाला है, all about chemistry ऐप के ऊपर होने वाला है। सर लिंक कहां मिलेगा, ठीक है, link is given in the description, तो link is given in the description, in the description, ठीक है, इन द डिस्क्रिप्शन। और कुछ, और कुछ, और कुछ चाहिए बोलो, एक एक चीज एकदम क्लियरिटी के साथ बता रहा हूं, ठीक है। अब आते हैं एमसीक्यू की तरफ। देख बच्चे, यहाँ पे आज का जो एमसीक्यू ज्यादा लिया नहीं है मैंने, क्योंकि मुझे सिर्फ ये देखना था कि अल्कोहल खत्म करके मैं कुछ एमसीक्यू आपको लूं ताकि आपका दिमाग बस ओपन रहे कि हाँ भाई कैसे करना है, सर लैपटॉप पे कैसे डाउनलोड करना है। क्रेजी ध्यान दे बच्चे, यहाँ पे फॉर वेब, मैं ये भी दिखा दे रहा हूं, फॉर वेब, वेब का मतलब लैपटॉप डेस्कटॉप इस तरह से समझ लो। फॉर वेब आपको यूज करना है web dot class plus app dot com, और इसके लिए हम एक ओ आर जी कोड लेते हैं जो कि होता है ई एफ पी एन आई। बस इतना सा दिमाग चलाओ, आपकी चीजें एकदम सेट हो जाएंगी। ये दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, ई एफ पी एन आई। और ये हमारा क्या है, यू आर एल है, जिसको आप टाइप करेंगे आपको डेस्कटॉप पे, लैपटॉप पे, लैपटॉप पे, डेस्कटॉप पे आप हमको देख सकते हैं। कोई दिक्कत डेस्कटॉप लैपटॉप पे। सर आईओएस के लिए बता दो, आईओएस के लिए बता दो, अगर मेरे पास आईओएस है, एप्पल है, आईफोन है, तब मैं क्या करूं? तब उनके लिए बच्चे एक ऐप होता है जिसको बोलते हैं my institute app, my institute, ये ऐप को डाउनलोड करो, ठीक है। और इसके बाद इसमें आपको ओ आर जी कोड ऐड करना है जो मैंने यहाँ पे दिया हुआ है, जो मैंने यहाँ पे दिया हुआ है, चलेगा। ओ आर जी कोड टाइप करना, आपको मिल जाएगा। सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है ताकि आपके लिए दिक्कत ना रहे। चलेगा सर आपको कार आता है क्या चलाने? नहीं बच्चे, मुझे अभी तक मैं स्कूटी सीख रहा हूँ, अभी बहुत पक्का नहीं हुआ हूँ, लेकिन हाँ अब इतना हो गया कि मैं एक जगह से दूसरी जगह जा सकता हूँ, थोड़ा बहुत, मतलब अगर थोड़ी सी बड़ी बड़ी गाड़ी आती है तो थोड़ा सा जरा मैं डर जाता हूँ, ठीक है। सर मैंने मोबाइल पर लिया है तो क्या मैं लैपटॉप पर भी अटेंड कर सकता हूँ? बिल्कुल, आप कहीं पर भी लो, आपने मोबाइल में परचेस किया है, आप लैपटॉप पे देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आपने लैपटॉप से खरीद लिया, आप मोबाइल पे देख सकते हो। जहां पे देखोगे उसके लिए वो प्रोसीजर फॉलो करना है। मोबाइल पे देखना है तो आपको ऐप के अंदर जाके देखना पड़ेगा, और लैपटॉप पे लिया तो ऐप डाउनलोड नहीं करना है आपको, सिर्फ ये जो साइट मैंने बताया वो साइट को टाइप करना और ओआरजी कोड यूज करना, ठीक है। चलेगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने क्या किया बच्चे, लिंक डाल के रखा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, बच्चों को लेना है फटाफट जाके ले लो, ठीक है। ज्यादा एमसीक्यू नहीं है यार। सर आप ट्रेवल कैसे करते हो बच्चे? पब्लिक ट्रांसपोर्ट, ठीक है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट से ट्रेवल करता हूं। चलो, identify the type of alcohol. आधे बच्चे तो वहीं पे बेहोश, इसको देखें ना, उसको क्या बोलते हैं मालूम है सर? टर्शियरी अल्कोहल है। और मुझे अंदर से हार्ट अटैक आता है कि मेरे पढ़ाने पे थू है जो बच्चा टर्शियरी अल्कोहल बोल रहा है यहाँ पे चैट में, डूब मरने वाली हालत हो रही है मेरी। अरे ये टर्शियरी अल्कोहल है मेरे भाई, अरे टर्शरी है लेकिन कुछ और इसमें ढूंढो, benzylic, allylic, vinylic, none of this. तो टर्शरी कहां से आ गया इसके अंदर? सर हम सी बोलेंगे विनाइलिक का डबल बॉन्ड आ गया सर, आपने बोला था डबल बॉन्ड आएगा तो विनाइलिक होगा। ए भगवान, ए भगवान, क्या बोलेंगे पब्लिक को यार। अरे ये OH को देखना बच्चे, OH अटैच है इस कार्बन से, ये कार्बन का नेचर सिंगल बॉन्ड मतलब ये sp3 वाला हो गया, उसके नेक्स्ट में है कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड, मतलब सर ये तो एलाइलिक नेचर दिख रहा है। अरे ये तो एलाइलिक दिख रहा है, आपने बताया था कि डबल बॉन्ड के बाजू वाला अगर sp3 है तो मतलब वो एलाइलिक होगा। हमारा राइट आंसर आ गया नंबर बी। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखो जरा, हंगामा मच गया कि नहीं मच गया? जहां पे दिखा बी टू एच सिक्स वहीं खुशियां मना लो, आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है। क्या करना है बोलो? C H two double bond C H two. Sir ने बोला था पानी मिलाने के लिए according to anti Markovnikov rule, हालांकि इसमें एंटी मार्कोनिकॉफ क्या ही होगा, तो हमारा आंसर बन जाएगा C H three C H two O H. ये देखो शॉर्टकट उड़ रहा है एकदम। क्या हो गया भाई आंसर में? नंबर बी। बीबी की बौछार लग रही भाई, बीबी की वाइन तो नहीं होने वाली है, हैं? नहीं तो मैंने बोला बीबी की वाइन हो गई आज। बोलो मजा आया? फर्स्ट वाला हैलोजन डेरिवेटिव जैसा है बिल्कुल बच्चे। Ether contains which of the following linkage? Ether में कौन सा लिंकेज मिलता है? बताया था मैंने, बताया था ईथर के अंदर अल, अल्काइल ग्रुप का अटैचमेंट होता है, मतलब आर ओ आर होता है, मतलब ये बोलेंगे सी ओ सी, सी ओ सी। ये लो बच्चे सी आंसर आ गया, सी ओ सी में सी आंसर आ गया। Next question, epoxide sir, oh my god, epoxide बोला था मैंने पढ़ाते समय बताया था, इपोक्साइड का फॉर्मूला भी मैंने बताया था। बोलो क्या था, क्या था ये? सी सी टन टन टन। सर ये इपोक्साइड था आपके हिसाब से, और ये हमको लग रहा है साइक्लिक ईथर है, तो साइक्लिक ईथर का जो आंसर है सर वो कहाँ दे देखना पड़ेगा। Cyclic ketone, cyclic ether, cyclic ether sir number A mark करो, पक्का लॉक कर दिया? अरे सर एकदम लॉक कर दो, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। नेक्स्ट देखो यहाँ पे अभी थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाला रिएक्शन आ गया। एच सी एच ओ मतलब फॉर्मल्डिहाइड रिएक्ट्स विथ ए, कुछ तो होगा, हमको देते हैं भाई साहब C H three C H two C H two O H. अरे सर ये तो प्राइमरी अल्कोहल है। अब जैसे ये प्राइमरी अल्कोहल आया तो आपके दिमाग में घंटी बजनी चाहिए, फॉर्मल्डिहाइड plus Grignard reagent will give primary alcohol. अच्छा, तो ए मेरा ग्रिग्नार्ड होने वाला है। अब ग्रिग्नार्ड भी कितने कार्बन को भी ढूंढना पड़ेगा। फॉर्मल्डिहाइड में एक कार्बन पहले से है, देखो एक कार्बन पहले से है, और हमको आंसर में कितना कार्बन है, तीन कार्बन है, मतलब कि एक कार्बन तो हमको कहां से मिल गया, अल्डिहाइड से मिल जाएगा। तो यहां पर ए में कितना कार्बन चाहिए, दो कार्बन चाहिए, टोटल दो कार्बन। दो कार्बन है क्या यहाँ पे, एक ही कार्बन है, कट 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 कट, दो carbon magnesium iodide, B answer correct है। बाकी यहाँ पे आयोडाइड गलत है और ये भी गलत है, मतलब राइट आंसर है नंबर बी। बोलो मजा आया, मजा आया क्या ऐसे क्वेश्चन में? कुछ ऐसा लग रहा है सर हाँ ढंग का कुछ हो रहा है, बढ़िया हो रहा है एकदम, समझ में आ रहा है। व्हेन कीटोन, अब इसको तो बिना पढ़े टिक मार्क करो, कीटोन बोला है, किससे रिएक्ट कराने के लिए बोला है, ग्रिग्नार्ड से, ट्रिक लिखा के दिया मैंने। क्या बनाएगा सर, सीधा आंख बंद करके मार्क करो, टर्शरी अल्कोहल। सर आंख बंद करेंगे तो मार्क कहां करेंगे, मार्क करना बच्चे नंबर सी पे टर्शरी अल्कोहल। बोलो समझ में आया, बोलो समझ में आया, मजा आ रहा है सर? ये बड़े इजी इजी है, तो मैं शुरुआत भाई हमने बड़े इजी से किया है, क्योंकि मेरा एम जो है ना कंसेप्ट को पढ़ाना था, कंसेप्ट को पढ़ाना था। एमसीक्यू तो हम अभी लेंगे, आने वाले दिनों में एमसीक्यू की बौछार होने वाली है। कल हम लेंगे फिनॉल, फिर उसके बाद लेंगे हम ईथर, और उसके बाद लास्ट वाला जो लेक्चर होगा, चौथा लेक्चर, जो अगले वीक का जो चौथा लेक्चर होगा, उसमें चैप्टर खत्म होगा, पूरा का पूरा एमसीक्यू की बौछार रहेगी, तीनों का मिक्स। बोलो समझ में आ गया? तो यहां पर हमारा प्यारा सा जो लेक्चर है, बड़ा प्यारा सा लेक्चर है, वो यहाँ पे क्या हो रहा है भाई, खत्म हो रहा है। तो इसी बहाने आपका अल्कोहल रिवाइज भी हो गया, कल फिनॉल रिवाइज हो जाएगा, फिर ईथर रिवाइज कर लेंगे, है कि नहीं? तो चार चार लेक्चर में हमारे चैप्टर खत्म होंगे ऑन एन एवरेज अगर देखेंगे तो। चार चार लेक्चर में क्या होगा बच्चे, हमारा जो कंसेप्ट है वो क्या होगा भाई, खत्म होने वाला है। बोलो मजा आया, बोलो मजा आया, ऐसा लगा सर मजा आ गया एकदम, धमाका हो गया धमाका, चैप्टर कैसे उड़ गया पता ही नहीं चला, मजा आ गया एकदम, अल्कोहल पूरा उड़ गया भाई, अल्कोहल उड़ गया। क्यों? अरे पियक्कड़ जो इतने बैठे हैं, खत्म होना ही था। क्या बोलती पब्लिक, यस और नो? यस, मानते हो कि नहीं मानते हो? तो शराबी मैं शराबी, यस। तो भाई हमारा जो अल्कोहल है ऑफिशियली यहाँ पे खत्म हुआ है। अब हम लेने वाले हैं कल के लेक्चर में फिनॉल, उसे खत्म करेंगे, फिर अगले जो वीक में आएगा उसे हम लेंगे ईथर, उसे खत्म करेंगे, और उसके बाद हम लेने वाले रहेंगे पूरा का पूरा एमसीक्यू जो चौथा लेक्चर होगा इसका। तो हर चार लेक्चर में हम ट्राई करेंगे एक एक चैप्टर को खात्मा कर दे यार, उड़ा दे एकदम, है कि नहीं? तो मिलते हैं कल के लेक्चर में, कल भी जबरदस्त होने वाला है एकदम। चलो बाय बच्चे, बाय एवरीवन, बाय, मिलते हैं कल के लेक्चर में एमसीक्यू के साथ, एमसीक्यू भी आने वाला है कल।